Okay, so hello learners, welcome to IAS Marathon. And अगर आपको पता है कि भाई हमने एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया है टेलीग्राम के ऊपर, जिसको हम टारगेट 2024 कर रहे हैं, मेंस एंड प्रीलिम्स UPSC CSE का। सो, uh, सबसे पहले तो आपको जाना है टेलीग्राम में, uh, का लिंक जो है बेसिकली हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जा करके वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। एंड आज का बेसिकली हमारा टारगेट था जो कि हमारा TAMIL Nadu HISTORY की जो एनसीईआरटी है सरन मैम, उसका रिवीजन करना। हालांकि जिन्होंने फर्स्ट रीडिंग में नहीं लगाई उनके लिए भी well and good, this are brilliant notes Desire IAS के। I already publish them and uploaded them on Telegram channel, वहाँ पर जाकर के आप अपलोड कर सकते हैं, मतलब पब्लिश हो चुके हैं, आप जाकर के देख सकते हैं, डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। बेसिकली हम करते क्या है कि टारगेट्स मिलते हैं आपको रोज, आपको रात को 11 बजे के पहले पहले वो सारे टारगेट्स कंप्लीट करके अपने कमेंट्स में मेंशन करना है, ठीक है। तो इस तरीके से बेसिकली आपकी डे टू डे जो प्रिपरेशन है बहुत अच्छे स्तर पर चलती रहेगी एंड ये एक एज देगी आपको बाकी सब लोगों से। अभी से नहीं तैयारी करने लगोगे तो नहीं ना होगा, है ना। हम बात करते हैं सब चीज़ों के लेकर के। बात करें इलेवंथ की एनसीईआरटी बुक की, ये हमारा काफ़ी सारे टारगेट्स थे। मैंने आज के टारगेट्स में, अ, काफ़ी सारी चीज़ें थी, जिनमें से एक टारगेट है आपके, अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके देखेंगे तो आपको वहाँ पर पता चलेगा, ठीक है। <clears throat> आज का हमारा टारगेट था न्यूज़पेपर पढ़ना था। उसके अलावा TAMIL Nadu HISTORY के जो डिज़ायर IAS के, इनको मैं क्रेडिट देना चाहता हूँ, इन्होंने इतने ज़बरदस्त नोट्स यहाँ पर बना करके दिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम रिवर्स साइकोलॉजी कर रहे हैं और वो क्या है वो आपको आने वाले टाइम में पता चलेगा। उसके अलावा 2023 के जो प्री, अ, यूपीएससी सिविल सर्विसेज के प्रीलिम्स के क्वेश्चन थे वो देखने थे आपको, है ना। एंड मेंस के पर्सपेक्टिव से देखें तो जीएस वन का जो पहला टॉपिक है salient features of Indian society and diversity of India, तो उसमें विजन IAS के नोट्स की एक रीडिंग लगानी थी आपको, है ना। काफ़ी लेंदी और अच्छे नोट्स हैं, तो आप एक बार देखना, और एडिटोरियल एनालिसिस आपको देखना था। तो ये बेसिकली आज फर्स्ट डे था साल का, तो मैंने इतना ज़्यादा आपको जो है लोड दिया नहीं, है ना। वेरी वेरी बेसिक, इतना तो करना आना भी चाहिए आपको एक दिन में, है ना। अब जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा जो क्वांटिटी है बेसिकली वो बढ़ती चली जाएगी, but do not need to worry at all. हम आपके साथ यहाँ पर काम करते चलेंगे। अब मैं एक बार बता दूँ आपको, अब एक बार बता दूँ आपको मैं कि भाई जिन जिन्होंने पढ़ लिया वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं चाहता हूँ थोड़ा सा कि भाई <clears throat> आ, आपकी थोड़ी मदद कर दी जाए एंड जितना हमने कुछ सीखा पढ़ा है उसको लेकर के यहाँ पर मैं लेकर के आया हूँ आपके लिए बेसिकली इन डिज़ायर IAS के नोट्स का। बेसिकली TAMIL Nadu HISTORY की सबसे ज़बरदस्त नोट्स मेरे को आज तक देखने को यही मिले हैं, है ना। तो बेसिकली इसकी रीडिंग लगाते हैं क्विक, एंड जो भी चीज़ अगर आपको समझ में नहीं आती है, you have any doubt you can ask in the comment section, and Telegram पे तो आपको बेसिकली, uh, पूरी आज़ादी है ही सही, वहाँ पर आप डिस्कस कर सकते हैं, डाउट्स पूछ सकते हैं। You have all the things, uh, which you need to, uh, prepare excellently and diligently, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। ओके, सो जैसे कि मैं बताऊं आपको कि सबसे पहले अगर हम देखें, ये क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी है एंड ज़बरदस्त नोट्स हैं, बहुत सारे क्वेश्चन आ रखे हैं, तो सुन लो समझ लो ध्यान से। तो भाई भारतवर्ष हम एंशिएंट से लेकर के चलेंगे towards the modern age. Okay, तो भारतवर्ष की बात करें तो इसको क्या बोला गया, द लैंड ऑफ भारत। अच्छा, प्रीलिम्स और मेंस पर्सपेक्टिव दोनों से देखो अभी तो, है ना, अभी तो बेसिकली दोनों के पर्सपेक्टिव से देखें एंड किस तरीके से आप आंसर लिख सकते हैं स्टेटमेंट उठा करके।
ब्रिलियंटली अलग लोग, जो लोगों से आपको कुछ अलग बनाएगा, वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। एंड उसके अलावा जो यहाँ पर मेंशन नहीं है, I will definitely tell you that, okay. उसके अलावा बात करें तो ये भारत बेसिकली कहाँ से है, भारतवर्ष से, है ना, the land of Bharat, the king Bharat. And जब हम बात करते हैं तो kind of political unity has attained at least twice during the Mauryan age and the Gupta age, ठीक है। तो ये सब आप यहाँ पे देख लेना। हिंदू वर्ड कहाँ से आया basically, Persian and Arabic language से, and India is a Greek word आपका। हम्म, संस्कृत में तो सिंधु हम बोलते थे। And Prakrit language third century BC में lingua franca of the country was Prakrit language definitely, है ना। मेजर पोर्शन जो थी जैसे कि अशोका के इंस्क्रिप्शन हुए, एंड जब हम बात करते हैं प्राकृत लैंग्वेज की, तो यही सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, वेरी वेरी डोमिनेंट है। तो अगर हम बात करें फर्स्ट चैप्टर की, द मेजर चैप्टर की, तो प्री हिस्टोरिक इंडिया एंड जो हड़प्पन आर्किटेक्ट, जो हमारा हड़प्पन कल्चर है, एंड यही डिफरेंस आपको यहाँ पे क्रिएट करना होता है कि भाई एंशिएंट में क्या पढ़े पढ़ा जाए, तो वो सब मैंने वहाँ पर बता रखा है आपको, ठीक है। तो I definitely भाई पॉइंट टू पॉइंट गाइड वहाँ पर किया हुआ है, आप जा करके एक बार देखें। तो एंशिएंट में मोस्टली फोकस करो वही कल्चर वाले पार्ट पे, एंशिएंट पे मेजरली फोकस करना है आपको कल्चर वाले पार्ट पे, जो कि हम यहाँ पर करेंगे भी सही, ठीक है। तो आ, आपको पता ही है कि pre historic time, pre historic क्या होती है, हिस्ट्री के लिखने के पहले के समय, है ना, उसके उसके बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। और इंडिया में जब हम बात करते हैं प्री हिस्टोरिक पीरियड की, तो उसको हमने डिवाइड किया Palaeolithic, Mesolithic and Neolithic, and उसके बाद आता है हमारा मेटल एज, ठीक है, यस। तो ये जो दीज पीरियड्स थे were not uniform throughout the Indian subcontinent, अलग अलग जगह पर अलग अलग टाइम पर अलग अलग डेवलपमेंट के कारण यहाँ पर ऊंचा नीचा यहाँ पर मैटर आपको देखने को मिलता है। एंड प्री हिस्टोरिक पीरियड में जो डेटिंग की गई थी, कार्बन डेटिंग, वो बहुत साइंटिफिकली की गई, जिसको हम रेडियो कार्बन डेटिंग बोलते हैं। एंड वहाँ से हमको काफ़ी सारे साक्ष्य मिले डेफिनेटली, है ना। एंड अच्छा, एक ये वर्ड है बहुत इंपॉर्टेंट है कि अनदर डेटिंग मेथड होता है डेंड्रोक्रोनोलॉजी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसमें होता है कि जो नंबर ऑफ ट्रीज रिंग्स है, यानी कि आपका रिंग है, है ना, ये ट्री है बेसिकली, इसको जब काटा जाता है इसके अंदर कितनी रिंग्स आपको देखने को मिलती है, कि ये भी तरीका होता है, है ना। उसके अंदर आप देखते हैं टेक्नोलॉजी टेक्निकलिटी में जाने की जरूरत नहीं है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता चल रहा हूँ, ठीक है। And I definitely give credit to the Desire IAS की टीम, है ना। ओके, पैलियोलिथिक की बात करें सबसे पहले तो यह होता है आपका Uh, several rock shelters and caves used by the Paleolithic people are scattered across the subcontinent, and they also lived rarely in huts made of leaves. Uh, some of the famous sites of the old stone, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मैंने मार्क भी कर रखा है कि भाई पेलियोलिथिक एज, आपको ये बता दिया मैंने कि भाई ओल्ड स्टोन एज है। जब हम बात करते हैं ना uh, कि भाई बहुत ही स्कैटर्ड थे एंड हट्स में नहीं रहा करते थे, नोमेडिक नोमेडिक्स थे, इन तरह की यहाँ पर बात करते हैं, हंटर गेदरर्स थे। इसके फीचर्स देख लेते हैं, लेकिन उसके पहले ये समझ लो कि इंडिया में कौन कौन सी साइट्स हैं जो कि हमको यहाँ पर मेजरली देखने को मिलती है, एंड यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। साइट्स का नाम दे देगा आपको एंड आपको आंसर पहचानना रहेगा कि भाई कहाँ से कौन सी एज से है वो, ठीक है। तो सोवान वैली अगर हम बात करें तो पोटवार प्लेटू में, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में पोटवार प्लेटू मैंने बताया तो था वैसे कि आपको, है ना। एंड शिवालिक हिल्स की अगर हम बात करें तो ये आपका नॉर्थ इंडिया में मिलता है, भीम पेटका या फिर भीम बेटका आप बोल सकते हैं, मध्य प्रदेश की गुफाएं, बहुत पुरानी गुफाएं, है ना। एंड आदमगढ़ हिल्स इन आपके नर्मदा वैली, कुरनूल आपके आंध्र प्रदेश में, एंड अतिरंपकम आपके चेन्नई वाले एरिया में। तो दीज आर द साइट्स जो कि अगर हम बात करें तो यस पैलियोलिथिक एज की है, ठीक है, ये साइट्स है इंडिया में। अच्छा, इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं कुछ फीचर्स बताता हूँ इसके, देखो कि अगर पेलियोलिथिक एज के बारे में पता लगाना हो कि भाई इसके कुछ क्या फीचर्स हैं, तो हंटर गेदरर्स इस टाइम पे जो होते थे वो लोग रहते थे, ठीक है। उसके अलावा स्टोन जो हार्ड रॉक्स थे उनको क्वार्टजाइट्स बोलते थे, स्टोन इंप्लीमेंट्स यानी कि जो बनाया करते थे वो हार्ड रॉक्स के होते थे, क्वार्टजाइट इसको बोलते हैं। एंड अगर आपने रॉक सिस्टम मुझसे पढ़ा है ना तो आपको पता होगा इसका, है ना, क्या होता है, किस तरीके से क्या प्रॉपर्टीज इसकी रहती है, तो वही वो सब चीज़ें। उसके अलावा we have a little knowledge about their language and communications, यानी शायद ही नहीं ना होती होगी उस टाइम पे, मतलब वर्ड्स नहीं होते होंगे, स्क्रिप्ट्स नहीं होती होगी, लेकिन डेफिनेटली कम्युनिकेशन तो होता ही होगा ना किसी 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 ना किसी वॉइसेस या फिर चैनल के through, right. And the you and the few old stone age paintings हमको देखने को मिली है, जैसे भीमबेटका की गुफाओं में एंड अदर प्लेसेस में। भीमबेटका के बारे में अगर इन डिटेल जानना है तो मेरा जो आर्ट एंड कल्चर का Course है ना, एक बार उसके बारे में उसको जाकर के देख सकते हैं, बहुत ही डिटेल में मैंने वहाँ पर बताया। And the period before ten thousand B C, इसको ओल्ड स्टोन एज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ओल्ड स्टोन एज, दस हज़ार बी सी, आज से लगभग दस हज़ार साल पहले की यहाँ पर हम बात करते हैं, ठीक है, वही है। Mesolithic and middle stone age की अगर हम बात करें तो ये ओल्ड स्टोन एज के बाद वाला है। And Mesolithic and middle stone age basically आपका आता है दस हज़ार से लेकर के छः हज़ार बीसी तक। एंड ये वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आप कहेंगे कि रटना पड़ेगा क्या सर, यस, ये डेफिनेटली आपको जानना मतलब पता होना चाहिए। तो ये ट्रांजिशनल फेज है आपका पेलियोलिथिक से नियोलिथिक तक, ठीक है। तो पेलियोलिथिक और नियोलिथिक के बीच में आने वाली कौन सी सबसे इंपॉर्टेंट एज है, वो है आपके मेसोलिथिक, ठीक है। इतना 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 क्लियर है ना आपको? देखो बहुत ही ईजी चीज़ है, बहुत ईजी चीज़ है, शांति, सुकून, धैर्य एंड पेशेंस से इसको सुनो, बहुत अच्छे से मजा आ जाएगा, राइट। एंड अगर आपको खुद से भी रीडिंग लगानी है, रीडिंग लगानी है तो एक बार बस इसको चला दो, रिकॉर्डिंग ईयरबड्स में लगाओ, हेडफोन्स में लगाओ, जहाँ भी आपको सुनना है सुनते रहो और इसको आप बेसिकली देख सकते हैं। एंड मेसोलिथिक अगर अपन बात करें तो आपको कहाँ मिल, मिलता है ये? ये मिलता है आपको लाल लांगगंज में, बेसिकली गुजरात में, एंड आदमगढ़ मध्य प्रदेश में, एंड कुछ प्लेसेस जो आपके राजस्थान, उत्तर प्रदेश एंड बिहार में। But this is the most important part. अगर मैं जिसको बता दूं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बस उसी को पढ़ना है, उसी को याद रखना है in the long term. And paintings जो है आपको देखने को मिलेगी मिलेगी। फीचर्स कुछ देख ली जाए इसके तो आ, जब हम बात करते हैं इसके कुछ फीचर्स कि भाई मेसोलिथिक एज का पता कैसे लगा, क्या मानते हैं, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, तो टाइनी स्टोन आर्टिफैक्ट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, and but do not more than the five centimetre, and therefore they are the microliths. Microliths होते हैं बेसिकली छोटे छोटे जैसे होते हैं ना, जैसे कि हथियार को भी लेकर के अपन चले तो हथियार में भी ये माइक्रोलिथ्स का ज़्यादा छोटे पत्थरों का इस्तेमाल करते थे। And the hunting gathering patterns of life continued, है ना, हंटर गेदरर्स थे ही सही है, तो पेलियोलिथिक में भी हंटर गेदरर्स थे एंड मेसोलिथिक में भी ये क्या हो चुके हैं, हंटर गेदरर्स ही है मतलब। And shift from big animal hunting और to small animal hunting and fishing, इतना सा शिफ्ट आया था कि भाई बड़े बड़े जानवरों को ना खाकर ये हंट करते थे, जो स्मॉल जैसे हो गए गिलहरी हो गए एंड या फॉक्स हो गए, इस तरीके से। And use of bow and arrow also being began during this period, ठीक है, तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, है ना, इसको हाईलाइट कर लो कि भाई बो एंड और एरो, धनुष और बाण, तीर बाण, इनका इस्तेमाल होना स्टार्ट हो गया था। And tendency to settle for a longer period in an area, है ना, यानी कि घुमक्कड़ थे ये, हंटर गेदरर्स थे, लेकिन अब ये कहीं कहीं ना जहाँ भी जाते थे वो टाइम तक रुकते थे वहां पर, ठीक है। तो इस transition, is a purely transition zone, है ना, जब ये सेटल्ड होंगे उसके पहले का टाइम है ये। तो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स भी देखो कितना जबरदस्त यहाँ पर हम बात करते हैं जब इनिशिएटिव है, है ना, कि भाई डोमेस्टिकेशन करने लग गए लोगों का, पालतू बेसिकली जानवरों को यहाँ पर करने लग गए थे। हॉर्टिकल्चर स्टार्ट हो गया, प्रिमिटिव कल्टीवेशन यहाँ पर स्टार्ट हो गया। And burials of the dead along with the some microliths and shells also been practised, यानी कि जब अब जो जो लोग मरे हैं, जिनकी डेथ हुई है, उनके बरियल डेथ्स पर यहाँ पर माइक्रोलिथ्स डाल देते उनके उनके उनको दफन किया जाने लगा था, ठीक है। तो एक जबरदस्त यहाँ पर एक ये क्या था, जब बात करते हैं डेवलपमेंट था। तो अगर हमने बात कर ली पैलियोलिथिक, उसके बाद हमने मेसोलिथिक की बात कर ली, तो कौन सा आएगा, नियोलिथिक आएगा डेफिनेटली, है ना। अब क्या आएगा आपका नियोलिथिक। ओके, बात कर लेते हैं कि भाई ये आपका 6000 से लेकर के 4000 तक था, तो पहला मैंने बताया आपको 10000 तक बीसी, है ना। उसके बाद हमने बात करी कि 6000 से लेकर के 10000 बीसी, एंड यहाँ पर हम बात करेंगे इससे इसके बाद की, तो 6000 से लेकर के 4000 बीसी तक। आपको पता तो है ना बीसी एडी क्या होता है, ये सब बहुत बेसिक है ना। So okay, include the Kashmir valley आपके बात करते हैं, जैसे कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट, फिर से बता दूं कि कश्मीर वैली, उसके अलावा चिरांद वैली कहाँ पर आपके बिहार में, एंड बेलन वैली आपके उत्तर प्रदेश में। उसके अलावा कुछ डेक्कन में भी आपके कुछ प्लेसेस हैं जहाँ पर ये डोमिनेंट है नियोलिथिक की एजेस, नियोलिथिक की आपके साइट्स। उसके बाद अगर हम बात करें तो important Neolithic sites excavated in the South India are आपके मास्की, ब्रह्मगिरी, हल्लूर, कोडेकल इन कर्नाटका, ये कर्नाटका में मिलेंगे, एंड आपके पय्यमपल्ली आपके तमिलनाडु में, एंड उत्तनूर आपके आंध्र प्रदेश में। This is very very important, very very important. You do not believe, मैं जब बोलता हूँ कितना इंपॉर्टेंट है आपको बाद में पता चलेगा, जस्ट ट्रस्ट मी यार, बिलीव मी, है ना। नियोलिथिक की अगर अपन बात करें तो नियोलिथिक एज में ना आपको मैंने ये तो बता दिया था ना आपको कि मेसोलिथिक में क्या क्या फीचर्स हैं, तो यहाँ पर एग्रीकल्चर आ गया था सबसे बड़ा सबसे ज़बरदस्त। अगर मैं बताऊं आपको कि डेवलपमेंट क्या हुआ नियोलिथिक में, तो एग्रीकल्चर यहाँ पर हो गया, डोमेस्टिकेशन तो हो ही रहा था मेसोलिथिक से, एंड इसके अलावा स्टोन टूल्स की पॉलिशिंग होने लग गई यहाँ पर, एंड इसके अलावा यहाँ पर पॉटरी, यानी कि जब हम बात करते हैं आ, मिट्टी के जो बर्तन हुए, मिट्टी के जो घड़े वगैरह होते हैं, वो बनना यहाँ पर स्टार्ट होने लग गए, एंड विलेज कम्युनिटीज बनना स्टार्ट हो गई ऑन द आपका sedentary life, very very important, very very crucial. यानी कि अगर हम अपन बात करें तो एग्रीकल्चर स्टार्ट हो गया, एंड पॉटरी बनना स्टार्ट हो गई, विलेज कम्युनिटीज बनना स्टार्ट हो गई, स्टोन टूल्स ये पॉलिश हो चुके थे और ज़्यादा धारदार हो चुके थे। Mud bricks houses were built instead of the grass hut, जो कि मेसोलिथिक में बहुत डोमिनेट था, लेकिन यहाँ पर मड ब्रिक्स देखने को मिल गए थे, ठीक है। Wheels were used to make the pottery, कितना जबरदस्त डेवलपमेंट है सोचो आप, है ना। अब सो, आप खुद सोचो दस हजार साल पहले ये, उसके बाद चार हजार साल तक यही चलता रहा, फिर आपका मेसोलिथिक आया, फिर दो हजार साल तक चलता रहा, फिर आपका नियोलिथिक आया। तो ये बहुत ही ग्रेजुअल प्रोसेस है, अपन पढ़ दे रहे हैं इसको एक दो पॉइंट्स में, एक दो आप हाफ या एक पैराग्राफ के अंदर ही, है ना, सालों लगते हैं इसको, हजारों साल लगे। Large urns were used to be make the coffins, है ना, फॉर दी, अगर अब, अब बात करें तो कॉफिन्स बेसिकली यहाँ पर होने लगे, ओके। उसके अलावा राइस कल्टीवेशन बहुत ज़बरदस्त, बहुत इंपॉर्टेंट, प्लीज़ इसको जो है मार्क कर लो, जितना इंपॉर्टेंट आप कर सके। नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिए टेलीग्राम पर, वहाँ से ले सकते हैं। People of Neolithic age use clothes made up of cotton and आपका जब हम बात करें वुल्स का, ठीक है, तो वुल एंड कॉटन के यहाँ पर ये लोग कपड़े पहनने स्टार्ट इन्होंने कर दिए थे। तो जब आपकी हो गई पैलियोलिथिक, फिर होगी आपकी मेसोलिथिक, फिर हो गई आपका नियोलिथिक, अब क्या बचा आपका मेटल एज, ठीक है। तो मेटल एज के लिए कलर चेंज करते हैं एंड देखते हैं भाई इसके अंदर क्या क्या है, ठीक है। तो जो नियोलिथिक पीरियड था आपका, जिसको हम चैल्कोलिथिक बोलते हैं, जो कि आपके कॉपर, कॉपर स्टोन एज है, है ना, when copper and bronze came to be used, ठीक है। तो मेटल एज कुछ भी नहीं है, इसी का ही पार्ट है ये आपका नियोलिथिक एज का ही पार्ट है, है ना। हालांकि लेकिन इसको हम अलग से काउंट कर लेते हैं, इसे चैल्कोलिथिक और न्यू स्टोन एज करके इसको हम बोलते हैं, सॉरी मेटल एज, है ना। तो न्यू टेक्नोलॉजी आ, आ गई थी बेसिकली स्मेल्ट करने के लिए किसको, आपके मेटल्स को। और जो मेटल के आर्टिफैक्ट्स थे, है ना, चाहे आप हथियार ले लो, आप ज्वेलरी ले लो, है ना, आ, वो सारी बेसिकली अब क्राफ्ट यहाँ पर करनी जाने लगी थी, है ना। एंड ह्यूमन सिविलाइजेशंस की स्टार्टिंग बेसिकली हम इसी को बोलते हैं। एंड जो चैल्कोलिथिक एज है आपका, इसके बाद बेसिकली आती है, यानी कि सबसे पहले आपका कॉपर एज आता है, फिर आपका ब्रोंज एज आता है, ठीक है। तो सबसे पहले कॉपर आता है, उसके बाद हम बात करें आयरन आता है, है ना। उसके बाद हम बात करें तो iron is frequently referred in the Vedas also, है ना। तो वेदास के टाइम पर भी आपको ये देखने को मिलेगा। तो हम बेसिकली पढ़ क्या रहे हैं कि हड़प्पन जब स्टार्ट होने लगी उसके पहले ये सारी वैदिक और ये सारी एजेस है, वही हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो iron age of the southern peninsula is often referred to as the megalithic burials, ठीक है। एंड मेगालिथिक मींस आपका लार्ज स्टोन्स होता है, एंड माइक्रोलिथ्स क्या होता है, छोटे स्टोन्स, ठीक है। मैंने आपको बताया था लेस देन फाइव सेंटीमीटर माइक्रोलिथ्स, तो बता दिया था ना मैंने, yes. Some of the important megalith sites आपके ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से याद रख लो कि हल्लूर मस्की इन कर्नाटका एंड नागार्जुना कोंडा आंध्र प्रदेश में एंड आदिनी चल्लूर आपके तमिलनाडु में। अब आपको लग रहा होगा यार सर एक बात बताओ कि, कि भाई ये हम सब साउथ में ही क्यों पढ़ रहे हैं, मोस्टली डोमिनेटली साउथ में ही क्यों पढ़ रहे हैं, इसका आंसर बताओ, कौन बताएगा इसका आंसर? अच्छा बेसिकली देखो, जब सिविलाइजेशन बनना स्टार्ट हुई, जब सिविलाइजेशन बनना स्टार्ट हुई तो आर्यंस ऊपर आए, आर्यंस ने मार पीट के भगा दिया ऊपर वाले लोगों को, यहाँ पर आकर के बस रहे थे वो, ठीक है।
अच्छा, उसके अलावा भी बहुत सारे रीजन है। अ, जब हम बात करते हैं माजिद हुसैन की एक बुक है ह्यूमन ज्योग्राफी, कोई पढ़ता नहीं है, लेकिन मैं बता दूं उसके अंदर बहुत सारी बातें लिखी, बहुत ब्यूटीफुली एक्सप्लेन किया है। नोवाल हरारी की बुक है, है ना, युवाल नोआ हरारी की सेपियंस, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर बारे, इसके बारे में मेंशन है, है ना। तो वो बेसिकली मैं आपको बताऊंगा यार फिर कभी इन डिटेल। तो black and red pottery artefacts, iron का आर्टिफैक्ट्स बनना स्टार्ट हो गए थे यहाँ पर, है ना। तो ये सब आप देखना स्टार्ट करना, एंड ये सब ये आपका यहाँ पर कंप्लीट होती है एजेस, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्विक ले लो, है ना। तो ये हम रिवर्स साइकोलॉजी बेसिकली चल रहे हैं, अब इन डिटेल भी पढ़ेंगे हम इसको, है ना। इन डिटेल भी मैं पूरे लेसन आपके लिए लेकर के आऊँगा अगर आप मुझे चाहेंगे तो, ठीक है। कॉमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, ओके। तो तम, अ, अगर हम बात करें तो दूसरा आता है आपका हड़प्पन साइट्स का। तो यहाँ पर अर्लीस्ट एक्सकेवेशन इंडस वैली में आपको कौन कौन से मिले थे? एक तो हड़प्पा था वेस्ट पाकिस्तान में, सॉरी वेस्ट पंजाब में, एंड इसके अलावा अगर हम बात करें मोहनजोदारो था सिंध में, तो, तो हालांकि दोनों पाकिस्तान में ही है, है ना, तो किसी टाइम पे इंडिया में भी थे। And it was first called as Indus valley civilization. बाद में इसको इंडस से करने लगे कि भाई ठीक है, अ, क्योंकि इंडस रिवर इसके सबसे ज़्यादा पास थी, इसलिए उसी के किनारे ये बसी हुई थी। एंड फार में इसको, अ, हड़प्पन, अ, सिविलाइजेशन में बोलने लगे, क्योंकि वहाँ पर सबसे पहली जो साइट थी वही आपको यहाँ पे देखने को मिली, हड़प्पा, मोहनजोदारो, कालीबंगा राजस्थान, धोलावीरा गुजरात, लोथल गुजरात, है ना। अब भिराना बेसिकली हम बात करते हैं, अ, आपके, अ, हरियाणा पंजाब बॉर्डर पे, राखी गढ़ी, है ना, उसके बाद रोपड़, ये आपको देखने को पंजाब में। उसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं इंपॉर्टेंट साइट्स अगर अपन देखें तो यूपीएससी में भर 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 के क्वेश्चन आ रखे हैं, ये भर भर के क्वेश्चन मैं बता दे रहा हूँ आपको फिर से, ठीक है। तो अदर साइड अगर हम देखें तो कोट दी, कोट दीजी सिंध में एंड कालीबंगम राजस्थान में बता दिया। सेलियंट फीचर्स अगर अपन देखें तो सबको पता है यार हड़प्पन कल्चर के बारे में कि भाई उनकी टाउन प्लानिंग ज़बरदस्त हुआ करती थी। क्या हुआ करती थी? ज़बरदस्त टाउन प्लानिंग उनकी हुआ करती थी ज़बरदस्त। तो ग्रिड पैटर्न वो इस्तेमाल करते थे 90 डिग्री पर, अ, किस तरीके से आपके चैनल्स रहेंगे, है ना। जो टाउन प्लानिंग इतनी ज़बरदस्त उन्होंने की थी। ड्रेनेज सिस्टम के तो ये ज़बरदस्त क्या बताएं बताऊँ, ड्रेनेज सिस्टम के तो ये बेताज बादशाह थे उस टाइम पे, यानी कि इतना ज़बरदस्त माना scientific development and scientific architecture था कि क्या बताएं बताऊँ, है ना, वही सब चीज़ें। तो रेक्टेंगुलर ब्लॉक्स यहाँ पर बनाए जाते थे एंड राइट एंगल्स पे काटते ही थे, ये बताते ना मैंने, रोड्स एंड लेन जितने भी सबकी होती थी। तो हड़प्पन, मोहनजोदारो, कालीबंगा, यहाँ पर अपने सीटाडल थे, सीटाडल, है ना, जो कि कहाँ, सीटाडल क्या होता था बेसिकली अगर हम बात करें तो ये हायर जो होता है ना, हा-, हायर सिटी, या फिर हम बात करें जैसे कि महल वगैरह होते हैं ना आज के, तो सीटाडल में रहते थे आपके बा-, बात करें तो यहाँ के रूलर्स वगैरह जो भी है, एंड नीचे रहते थे आम जनता, नीचे रहते थे आम जनता। तो सीटाडल तो पहले स्टार्टिंग में कवर था, है ना, पूरा सिक्योरिटी वगैरह सब थी यहाँ पर, लेकिन बाद में जाकर के वो इन लोगों के लिए भी करने के लिए इन्होंने डिमांड करी तो किया गया। तो सीटाडल इन्हीं सिटी हुआ करता था, ये इसको लोअर टाउन बोलते थे जहाँ पर आम लोग रहते थे। ये ब्रिक हाउस यहाँ पर होते थे, ये बनता था आपका, आ, मड ब्रिक से, है ना, ये भी सारे ब्रिक हाउस यहाँ पर बने हुआ करते थे, विच वर, अ, Inhabited by the common people, ठीक है। तो यहाँ पर कॉमन पीपल रहते थे, ओके। एंड यहाँ पर बर्न ब्रिक्स का इस्तेमाल करने जाने लगा, किया जाने लगा, जो कि बहुत बड़ा डेवलपमेंट यहाँ पर था। एंड यहाँ पर स्टोन बिल्डिंग नहीं थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, स्टोन बिल्डिंग यहाँ पर नहीं हुआ करती थी। अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम जबरदस्त, यहाँ पर अगर हम बात करें तो सारे हाउस को कनेक्ट करते थे to the street and drains which were covered by the stone slabs और, और, और आपके ब्रिक्स, ठीक है। मोहनजोदारो आपका यहाँ पर ग्रेट बाथ देखने को मिला, ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ग्रेट बाथ आपका कहाँ पर, मोहनजोदारो का। And fights of the sorry flights of the steps at either end lead to the surface, ये सारी है। एंड दे आर आपके side rooms for changing the cloth. देखो कितना जबरदस्त है कि ये भाई यहाँ पर रूम्स वगैरह सब बना रखे थे कि भाई चेंजिंग वगैरह आपको करना है तो कर सकते हैं। The floor of the bath was made up of burnt brick, ठीक है। तो जिसके इसके फ्लोर्स हैं वो भी आपके बर्न्ड ब्रिक से ही बने हुए थे। And water was drawn from a large well in the adjacent room and an outlet from one corner to the bath led to the drain, है ना। तो ड्रेन वही सिंपल यार, सब वही बातें लिखी हुई है कि भाई ड्रेनेज सिस्टम जबरदस्त था, है ना, पानी इसमें हमेशा शुद्ध रहता था, वही सब चीजें। एंड यहाँ पर रिचुअल भी हुआ करते थे, तो रिचुअल बाय रिचुअल बैदिंग साइट थी आपके। And the largest building of Mohenjodaro is a granary, जो कि डेढ़ सौ फीट लेंथ की एंड पाँच सौ मीटर ब्रेथ की आपको देखने को मिलेगी। तो डेढ़ सौ आपको ये ग्रेनरी क्या होता है, यहाँ पर फूड जमा करते थे ये लोग, ठीक है, तो जबरदस्त है ये। उसके अगर अपन बात करें तो but in the citadel of Harappa we find as many as six granaries, यानी कि आपको मोहनजोदाड़ो में भी ग्रेनरी मिलेगी, यहाँ पर आपको हर-, हड़प्पा में भी आपको क्या मिलेगी, ग्रेनरी, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। देखो इकोनॉमिक लाइफ की अगर अपन बात करें तो wheat and barley very very important है। वीट एंड बार्ले इनके मेन क्रॉप्स हुआ करते थे। इसके अलावा शीशम, मस्टर्ड एंड कॉटन भी यहाँ पर काफी अच्छा हुआ करता था। एंड एनिमल्स की अगर अपन बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। You will not believe and you will not trust, अगर बेसिकली अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन नहीं देखे तो शिप्स, गोट्स, बफेलो वर डोमेस्टिकेटेड। हालाँकि यूज ऑफ हॉर्स वहां पर इतना फर्मली स्टेब्लिश नहीं था, फिर से बता दूं मैं, है ना। ब्रॉन्ज एंड कॉपर के वेसल्स यहाँ पे थे एंड आउटस्टैंडिंग एग्जाम्पल है हड़प्पन मेटल आर्ट क्राफ्ट के, ठीक है। उसके अलावा gold and silver ornaments and found in many places. Pottery की अगर अपन बात करें remains plain and in some places red and black painted भी मिलते थे। ये तो स्टार्ट हो गए थे ना आपके मेटल एज से स्टार्ट हो गए थे, मेटल एज से ये स्टार्ट हो गए थे, इनको कलर, इनको कलर करना, ठीक है। एंड पोट्री वहां पर डेफिनेटली मिलती है, बीड्स मिलेंगे आपको, है ना, मणके, मणके जो होते हैं बीड्स, है ना। उसके अलावा manufactured from a wide variety of semi precious stones, ये भी बहुत जबरदस्त था। उसके अलावा अगर अपन बात करें तो फॉरेन ट्रेड यहाँ पर था, है ना, जो मेसोपोटामिया, अफगानिस्तान, ईरान, इनके सिविलाइजेशन से कनेक्ट थे। क्यों थे, हमको कैसे पता चला कि यहाँ के जो करेंसी थी, यहाँ के जो कॉइन्स थे आपको कहाँ पर मिले, मेसोपोटामिया में, एंड मेसोपोटामिया के कॉइन्स आपको मिले यहाँ पर देखने को। ट्रेड लिंक्स तो थे इंडियन सुमेरियन पीपल के बीच में, जहाँ पर काफी सारी सीज जो है वो आपको मेसोपोटामिया में देखने को मिली, ठीक है, झूठ तो नहीं बोल रहा मैं, तो बार्टर ही हुआ, हुआ करता था उस टाइम पे, वो सारी चीजें यहाँ पर हमने देखी। उसके बाद अगर अपन बात करें सोशल लाइफ की, तो बीट्स जो थे वो दोनों ही मेन एंड वुमेन्स के द्वारा पहने जाते थे। बीट्स मणके ही होते हैं यार, तो बेसिकली क्या करते थे, इनको रस्सी में या फिर कुछ भी तरीके के धागे में पहन करके ये बेसिकली वियर करना, वियर करते थे एज एन ऑर्नामेंट।
As an ornament and jewellery आप इसको बोल सकते हैं। तो आदमी हो या औरत उस टाइम पे सभी पहना पहना ये करते थे, ठीक है। तो ornaments were made of gold silver, ठीक है। तो ये इससे आपको ये बताना चाह रहा है कि भाई वहाँ पर गोल्ड भी था, सिल्वर भी था, कॉपर भी था, bronze and semi precious stone भी देखने को मिलेंगे। उसके अलावा कॉस्मेटिक्स भी इस्तेमाल हुआ था, हुआ करते थे, वेरी कॉमन थे। एंड आपको एक बात बताऊँ, वहाँ कॉस्मेटिक और मेकअप की जब हम बात करते हैं तो सिर्फ विमेन से नहीं करती थी, मेंस भी करते थे, ठीक है। Use of cosmetic was very common. And spindle, जब हम बात करें needles, combs, fish hooks, knives and are made up of copper. अगर एक और बात बताता हूँ यहाँ पर, जब हम बात करते हैं इसकी, तो एक बहुत ही एक बहुत ही कॉमन कॉस्मेटिक आइटम था सिनेबार, है ना। इसके बारे में मैंने बहुत अच्छे से बताया। ये बेसिकली क्या होता था, अ, ये इस्तेमाल होता था बेसिकली, जब आज हम बात करते हैं ना फेयर एंड लवली या फिर कुछ भी क्रीम वगैरह, तो ये बेसिकली मेकअप का पाउडर की तरह ये हुआ करता था एंड उसी का इस्तेमाल ये करते थे मेकअप में। फिशिंग बहुत ही रेगुलर ऑक्यूपेशन था, जहाँ पर हंटिंग एंड बुल फाइटिंग भी यहाँ पर किए जाते थे। एंड न्यूमेरियस स्पेसिमेन आपको देखने को मिले वेपन्स के, जैसे कि axes, spear heads, daggers, bow, arrow, है ना। ये कॉपर एंड ब्रॉन्ज के बनाए हुए रहते थे। यहाँ तक क्लियर है कि नहीं है? अगर नहीं है तो you can ask any doubt you have in your mind, right. सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे आ चुके हैं हम। ये देखो, ये आपको बेसिकली, इन्हीं के देखने को मिलेंगे ना, ये बेसिकली आपको इन्हीं के देखने को मिलेंगे कि भाई क्या क्या हुआ करता था। ये द बियर्ड मैन है। अच्छा, इसके बारे में बहुत डिटेल में जानना है, मतलब एक एब्सोल्यूट डीप में जाना है कि आपको डेप्थ में अगर आपको जाना है तो please watch my art and culture की सीरीज, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं। Do not need to worry at all, कहीं जाने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। लेकिन मैं जो टारगेट्स आपको दे रहा हूँ ना वो, वो लेकर के चलो आप, सारा कवर उसमें करा दूंगा मैं आपको, राइट। ओके, नेक्स्ट बात कर लें, नेक्स्ट बात कर लेते भाई। देखो आर्ट्स की अगर अपन बात करें तो डांसिंग गर्ल बेसिकली मोहनजोदाड़ो में आपको देखने को मिलेगी, ये है ये मैडम, ओके, ये एक ब्रॉन्ज की बनी हुई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आर्ट पे तो बिना सोचे समझे भाई स्टार मार्क कर लो। अगर उसके बाद अगर बात करें तो इट्स राइट एंड बेसिकली ये हिप पर है एंड ये इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। The pots and jars basically also been made and various designs के, कलर्स के एंड पेंटेड पोट्री भी देखने को मिलती है, और वो भी बहुत ही अव्वल दर्जे की, बहुत अच्छी क्वालिटी की। पिक्टोरियल मोटिव्स अगर मैं बताऊं तो ये जैसे कि इनके ऊपर होते हैं ना मोटिव्स वगैरह, फूल वगैरह, यहाँ पर देखो इनके ऊपर ये द बियर्डेड मैन है। अब इसके जो फॉइल्स बने हुए हैं, फ्लावर्स ये वाले जो बने हुए हैं, ये बहुत ही फॉइलर पैटर्न्स पर बने हुए हैं, ठीक है, ये सब तो यही हम इसकी बात कर रहे हैं। ज्योमेट्रिक पैटर्न्स की भी आपको देखने को मिलेगी, horizontal line, circle, leaves, plants and trees का भी इस्तेमाल हुआ है यहाँ पर पेंटिंग्स वगैरह में। And some pottery pieces were figure of fishes and peacock का भी यहाँ पर देखने को मिला है अपन को। बात कर लें स्क्रिप्ट की, तो स्क्रिप्ट जो है हड़प्पन की still to be fully deciphered, यानी कि पता नहीं लगा पाए हैं बेसिकली अभी हम ये जितने भी स्क्रिप्ट यहाँ पर लिखी गई है क्या शब्द थे हम आज तक भी उसका पता नहीं लगा पाए, तो वेरी वेरी इंटरेस्टिंग है। एंड स्क्रिप्ट वाज मोस्टली अगर हम बात करें तो राइट टू लेफ्ट लिखी जाती थी इस तरीके से, राइट टू लेफ्ट। ये कोई डॉक्टर की राइटिंग नहीं है, मैं बता रहा हूँ आपको एग्जाम्पल लेकर के, है ना। उसके अगर हम बात करें तो कुछ लॉन्ग सील्स थी।
है ना, ये इसको हम बॉस्ट्रोफन डन मेथड बोलते हैं। Writing in the reverse direction and in the alternative lines was adopted, यहाँ पर किया जाता था। इतना बेसिकली हम पता लगा पाए, बस इतना ही हमारी अभी तक यहाँ पर है जो आ, है। इसके अलावा रिलीजन की अगर हम बात करें तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आ चुका है बेसिकली, राइट, मेंस में भी आ चुका है, इतना बेसिकली इसका दबदबा है इस वाले टॉपिक का, इस सेगमेंट का। तो रिलीजन की जब हम बात करते हैं तो चीफ मेली चीफ मेल डीटी जो थे वो पशुपति हैं। ये proto Shiva and represented in the seals as sitting in a yogic posture with three faces and two horns. Very very interesting and very very you know, मैं बता देता हूँ आपको बेसिकली। अच्छा, उनकी पिक्चर तो यहाँ पर बेसिकली लगी हुई नहीं है, लेकिन अगर आर्ट एंड कल्चर का आपने मेरा कोर्स देखा होगा उसमें मैंने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। ओके, फोर एनिमल्स है, ये वेरी वेरी इंटरेस्टिंग है, ये यहाँ पर बहुत गलती करी है लोगों ने, है ना। तो elephant, tiger, rhino and buffalo, ये बेसिकली आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। क्या एलिफेंट, फिर से बता दूं, एलिफेंट हाथी, टाइगर चीता, राइनो, जब हम बात करते हैं राइनोसोरस, है ना, जो गेंडा जिसको बोलते हैं, बफेलो, है ना, जो आप भैंस जिसको बोलते हैं, ये आपको देखने को मिलेगा। Each facing in a different location directions and two deers appears on its feet, हिरण, है ना। Okay, the chief female deity was, आपके जब बात करें the mother goddess represented in the terracotta figures and later times में इसको लिंगा वर्शिप के लिए भी इस्तेमाल किया गया जबरदस्त टाइम। अगर हम बात करें तो लिंगा वर्शिप भी वहां पर काफी प्रिवेलेंट थी, ये बता रहा हूँ मैं। Trees and animals were also worshipped by the Harappans, ठीक है, तो नेचर का भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जबरदस्त तरीका। उसके अलावा बात करें तो they believed in the ghosts and evils forces and used amulets as a protection against them, ठीक है। तो एमुलेट्स क्या होते हैं, जो लॉकेट्स वगैरह होते हैं, ताबीज बोलते हैं बेसिकली हम इसको क्या बोलते हैं, ताबीज, ठीक है। अगर कोई भी जो है हिंदी मीडियम से यहाँ पर है तो do not need to worry, सारा का सारा मैं बता दूंगा आपको। मेन टर्म्स तो बेसिकली बता देंगे, बाकी तो मैं कहानी सुना ही रहा हूँ मुँह से, है ना, और हिंदी में सुना रहा हूँ, है ना। ये सब चीज़ें आप जो है थोड़ा सा देख करके चलो। बरियल्स की अगर अपन बात करें, जस्ट अ सेकेंड, या बरियल्स की अगर अपन बात करें तो सीमेंट्रीज वहां पर देखने को मिली, देखी गई है। कहाँ पर? मोहनजोदारो में, हड़प्पा में, कालीबंगा में, लोथल में, रोपड़ में, ठीक है। इसमें एंड कंप्लीट बरियल देखा जाता था। And post cremation, post cremation burial भी यहाँ पर है। कहाँ पर? मोहनजोदारो में, वेरी वेरी पॉपुलर है। And at Lothal the burial pit was lined with the burnt bricks and indicating the use of coffins, ठीक है। तो लोथल में आपको कॉफिन्स मिलेंगे, वुडन कॉफिन्स भी देखे गए हैं हड़प्पा में, तो very very interesting, very very interesting and very very important है, है ना। सब चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं बता रहा हूँ मैं, हालांकि यहाँ पर नोट्स में ना इतना ज़बरदस्त तरीके से लिखा गया है कि सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इसके अंदर जुड़े गए हैं, एंड उसमें भी फिर छांट करके हम जो बेसिकली क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, स्टेटमेंट यहाँ पर देखेंगे, वो आपके सब एग्जामिनेशन के लिए इक्वली रिलेवेंट होंगे, है ना। और हमारा तो मेन टारगेट पता है आपको है ही। Okay, the practice of pot burials अगर हम बात करें तो लोथल में वो देखने को आपको मिलेगा, and sometimes with a pairs of skeletons, however there is no clear evidences for the practice of sati, तो ये आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, है ना। तो यस, डिक्लाइन ऑफ हड़प्पन की बात करें तो ये बहुत ही जो है कॉन्फ्लिक्चुअल है। तो ये बोलते हैं कि भाई आर्यंस ने इन्वेजन यहाँ पर कर दिया था एंड फिर उनके किले विले गिरा दिए, है ना, और ऋग्वेदा में भी इस तरीके से बातें की गई।
ह्यूमन स्केलेटन देखने को मिलेगा टुगेदर मोहनजोदाड़ो में, indicates the city was invaded by the foreigners and Aryans had a superior weapons as well as swift horses, जो कि उन्होंने इनको बेसिकली कत्लेआम मचा करके भगा दिया वहां से। कुछ लोग बोलते हैं कि सर भाई वहां पर आ चुकी थी फ्लड, ठीक है, फ्लड बना दी गई थी, है ना, फ्लड आ गई थी तो उससे भी खत्म हो गई वहाँ की सिविलाइजेशन, इस तरीके से। अगर अपन उसकी बात करें आ, या तो ये कुछ बेसिकली साइट्स हैं, है ना, ये टीम आई डिजायर है इसकी टीम की तरफ से। मांडा कहाँ पर, कश्मीर में, कहाँ से कहाँ तक ये बेसिकली है, है ना। बलूचिस्तान पाकिस्तान से अगर हम बात करें तो सूत के दर, जो भी आप इसको बोल सकते हैं, सूत का जेंदौर, ठीक है, बलूचिस्तान पाकिस्तान से एक्सटेंड है, दैमाबाद महाराष्ट्र से लेकर के आलमगीरपुर कहाँ कहाँ पर आपके यूपी इंडोन में, ठीक है। क्रोनोलॉजिकली अगर अपन देखें तो सबसे पहले आ, आपके जब अपन बात करते हैं ये यहाँ पर देखें कि भाई अर्ली हड़प्पन फेज होता है, उसके बाद आपका अर्ली हड़प्पन कोट दीजी फेज होता है, फिर हड़प्पन फेज वन, वन टू थ्री इस तरीके से फेज करते हुए आपके लेट हड़प्पन हम बात करें तो सत्रह सौ बीसी से लेकर के तेरह सौ बीसी तक हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। वैदिक कल्चर की बात कर लेते हैं तो इसका बैकग्राउंड मैं बता दूं आपको कि भाई जो सिटीज ऑफ हड़प्पा थी हैज बीन डिक्लाइंड पंद्रह सौ बीसी पहले, है ना। एंड अराउंड दिस पीरियड जो स्पीकर थे इंडो आर्यन लैंग्वेज के, संस्कृत जो बोलते थे, enter the north western part of India from the आपके इंडो ईरानियन रीजन। बहुत से बोलते हैं कि सेंट्रल एशिया से भी, यहाँ है सेंट्रल एशिया वाले रीजन से, ठीक है सर, मैम इतना आपको क्लियर है ना, गुड। अगर अपन बात करें their initial settlement were in the valleys of आपके नॉर्थ वेस्टर्न एंड आपके पंजाब के प्लेन्स में, बाद में ये आगे बढ़ करके इंडो गंगेटिक प्लेन्स में चले गए एंड वहां पर जो है इन्होंने काफी टाइम तक सेटलमेंट यहाँ पर रखा। सिक्स सेंचुरी बीसी में they occupied the whole of north India and which was refer to the Aryavrat, ठीक है, क्या बोला उसको फिर आर्यव्रत इसको यहाँ पर बोला गया। एंड दिस पीरियड बिटवीन आपके पंद्रह सौ से लेकर के छह सौ बीसी तक इसको अर्ली वैदिक पीरियड का नाम दिया गया, जिसको हम ऋग वैदिक पीरियड बोलते हैं, ठीक है। एंड बाद के जो इसके बाद के जो पीरियड थे लेटर वैदिक पीरियड बोलते हैं, जो एक हज़ार से छह सौ बीसी के बीच तक का आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दो पार्ट्स में इसको डिवाइड कर दिया, अर्ली वैदिक पीरियड एंड आपका लेटर वैदिक पीरियड। तो ये आपका कुल मिला के वैदिक पीरियड ही है। एंड ओरिजिनल होम अगर अपन बात करें आर्यंस की तो वो कहीं ना कहीं बहुत ही डिबेटेबल है। एंड कोई बोलता है कि आर्कटिक से आए हैं, कोई Germany, Central Asia, southern Russia, तो वो आपको जाने की जरूरत नहीं है। बाल गंगाधर तिलक बेसिकली उन्होंने कहा है कि आर्कटिक रीजन से आए हैं आपके, ऑन एस्ट्रोनॉमिकल कैलकुलेशन उन्होंने कुछ तरीके से की हुई है ना। And theory of southern Russia की basically appears to be more probable and widely accepted by the historians, not so important है ना। They have entered India into about, अगर बात करें तो पंद्रह सौ बीसी में, एंड इंडो आर्यंस इनको कहने लगे and they speak Indo Aryan language, है ना।
यस, वैदिक लिटरेचर की बात कर लें, यहाँ से क्वेश्चन आएंगे, नॉट सो इंपॉर्टेंट मैं बता दिया, इंपॉर्टेंट क्या है, ये है इंपॉर्टेंट। तो word Veda basically is derived from the root word जो विद होता है, विद का मतलब होता है टू नो, नॉलेज, है ना। And term Veda is signifies आपका सुपीरियर नॉलेज। उसके अलावा अगर हम बात करें तो वैदिक लिटरेचर कंसिस्ट ऑफ फोर वेदास, जैसे कि आपको होता है ऋग, यजुर, साम एंड अथर्ववेद। ये बेसिकली आपके चार वेदास हैं। तो ऋग्वेद बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फिर बता दूं मैं, फिर से कह दूं, जितने स्टार्स लगाने लगा लो, जो इंपॉर्टेंट नहीं है उसको पढ़ा दे रहा हूं मैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो है इसको बार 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 पढ़ाऊंगा और बोल भी दिया मैंने आपको, फिर बाद में कहना मत क्वेश्चन अगर आ गया छूट जाए तो, है ना, बहुत ध्यान से सुन लो। ऋग्वैदिक की अगर अपन बात करें, ठीक है, ओके, तो सेकंड आता है आपका, अ, अच्छा ऋग्वेद की बात कर रहे थे आप, तो फोर वेदास है basically, and out of the four Vedas ये अर्लीस्ट है सबसे ज़्यादा, राइट। और एक, एक हज़ार अट्ठाईस हिम्स इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे, श्लोकास वगैरह इसमें मिलेंगे। यजुर्वेदा की बात कर ले तो इसमें आपके रूल्स हैं, रूल्स आपके rules to be observed at the time of sacrifice, ठीक है, सेक्रीफाइस के टाइम पे जो रूल्स होते हैं वो यजुर में लिखे हुए हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सामवेदा, सामवेद अगर अपन बात करें तो किस तरीके से पर्पस क्या होना चाहिए, जो मंत्र उच्चारण अपन करते हैं ड्यूरिंग सेंसाइज, उसके बारे में इसके अंदर लिखा हुआ है, किस तरीके से किया जाना चाहिए उसका तरीका भी। And it is called the book of chants, and इसका जो ओरिजिन है, ओरिजिन ऑफ इंडियन म्यूजिक, वो भी यहीं से आपको देखने को मिलेगा। इंडिया की म्यूजिक, ताकि आप या फिर चाहे वो कर्नाटिक हो या फिर नॉर्थ इंडियन का म्यूजिक हो। अथर्ववेद की बात करें तो इसमें रिचुअल्स के बारे में डिटेल्स है अथर्ववेद के बारे, अथर्ववेदा में। ब्राह्मणस क्या होते हैं, ब्राह्मणस आर द ट्रीटीज होती है basically, and relating to the prayer and the sacrificial ceremony, ठीक है, तो दीज आर द ट्रीटाइटीज। उसके अगर हम बात करें उपनिषद्स, उपनिषद्स क्या होते हैं आपके फिलोसॉफिकल टेक्स्ट होते हैं dealing with the topic of, जैसे कि सोल हुआ, उसके अलावा जब हम बात करते हैं दी एब्सोल्यूट कौन है, गॉड कौन है, ओरिजिन ऑफ द वर्ल्ड किस तरीके से, एंड जो मिस्ट्रीज हैं नेचर की, not God but mysteries of the nature, it's very brilliant Upanishads. And सबसे बड़े उपनिषद्स के प्रॉपेट जब हम बात करें प्रोपाउंडर हैं तो वो है हमारे नन अदर देन स्वामी विवेकानंदा, है ना। अरण्यक्स क्या कौन क्या होते हैं, अरण्यक्स होते हैं आपके forest books, and they deal with आपके mysticism, rites, rituals and sacrifice related चीजें की ये यहाँ पर बातें करते हैं, राइट। उसके बाद अगर हम बात करें द ऑथर ऑफ रामायण जो कि वाल्मीकि हैं, and that of the Mahabharata कौन है, वेद व्यास, यहाँ पर हमने इसकी बात करी, तो ये भी बेसिकली हम वैदिक एज की यहाँ पर मानते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो ऋग्वेद की और जो अर्ली वैदिक पीरियड है, ऋग्वेद में भी अर्ली वैदिक पीरियड है, तो ये मानते हैं हम, इसको बोलते हैं सप्त सिंधु और the land of seven river. उसके अंदर ऋग्वेद में इसको क्या कहा गया, Sapta Sindhu and the land of seven river, किसको, इंडिया को। एंड दिस इंक्लूड्स आपके five rivers of Punjab, namely Jhelum, Chenab, Ravi, Beas, Sutlej and Indus. And इसके अलावा सरस्वती भी है, लेकिन सरस्वती तो आपका मिथोलॉजिकल रिवर है, मिथिकल रिवर इसको हम बोलते हैं। नहीं देखा तो एक बार जाकर के देख लेना, इंडियन ज्योग्राफी काफी अच्छे से पढ़ा रखी है। एंड पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें।
तो very very important, very very important यार, वेरी इंपॉर्टेंट। तो basic unit of political organisation हुआ करती थी कुला और फैमिली, आपके कुल जिसको अपन बोलते हैं वही है ना। अंग्रेजी सबको बिगाड़ देती है, राइट। हम उसकी बात करें तो सेवरल फैमिलीज अगर अपन बात करें join together on the basis of their basis of kinship and form a village. ये जो होते हैं बहुत सारे कुल एक साथ आते हैं, एक कुल, दो कुल, तीन कुल, चार कुल, ऐसे कर करके विलेज बना देते हैं, ग्राम बना देते हैं। आपने प्लाटो की स्टेट थ्योरी पढ़ी है? नहीं पढ़ी? चैनल पे जाकर के एक बार देखो, वहां पर आपको पता चलेगा। एरिस्टोटल की पढ़ी है? नहीं पता। सोक्रेटिस की पढ़ी है? नहीं पढ़ी, कोई पता नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, सब कवर कर रखे हैं। लिंक इन द डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएगा, आपको पता चल जाएगा। वहां पर भी इसी तरीके का अरेंजमेंट वो करते हैं कि बहुत सारे इंडिविजुअल से मिलकर के विलेज बनाते हैं, विलेज बना करके फिर सिटी बनती है, है ना, फिर आपका स्टेट बनता है, वो मैं बता दूंगा आपको। And the leader of grama was also known as, आपके अगर हम बात करें तो उसको ग्रामिनी बोलते हैं, ग्रामिनी। ये जो ग्राम बना है बहुत सारे कुलों से मिलकर के, उसका जो लीडर हुआ करता है वो उसको हम ग्रामिनी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ग्रामनी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना, इन द पास्ट ऐसे क्वेश्चन पूछे गए, बिल्कुल बिल्कुल। उसका अगर हम बात करें तो ग्रुप ऑफ विलेजेस जो आपके हैं वो बनाते हैं आपके विसु, एक लार्जर यूनिट बनती है, ठीक है। तो बहुत सारे कुल मिलकर के बनाए ग्राम, बहुत सारे ग्रामों ने मिलकर के क्या बना दिया आपके विसु। एंड इसको विषयपति कौन करता है आपका? हेड करता है। ग्राम को कौन करता है? ग्रामनी। विशु को कौन करता है? विषयपति। एंड हाईएस्ट पॉलिटिकल यूनिट होती थी वो होती थी जन। एंड ये जो विशु होते हैं ये सब किसके पार्ट है आपके? जना के, जो कि ट्राइब जिसको अपन बोलते हैं, ठीक है सर मैम, यहाँ तक क्लियर है आपका? बिल्कुल, है ना। तो ट्राइबल किंगडम्स की जब हम बात करें ड्यूरिंग ऋग वैदिक पीरियड्स, इसको हम बोलते थे जैसे कि उस टाइम पे कौन कौन से थे, तो भारताज, मत्स्य, यादूज, पुरुज, है ना, वो सब चीजें। The head of the kingdom होता था राजन। तो एक साम्राज्य है, स्टेट है, उसका कौन होता था लीडर? आपका राजन और किंग, इसको बोलते हैं। ऋग्वैदिक में ही बेसिकली अगर हम बात करें तो नॉर्मली तो मोनार्किकल ही हुआ करती थी एंड सक्सेशन वाज आपका हेरिडेटरी, जो राजा का बेटा राजा होता है ना, वो वाली फिलोसफी वहां से चलती हुई आ रही है। कहाँ की हम बात करते हैं? ऋग्वैदिक काल की। एंड जो किंग था उसको कौन कौन असिस्ट करता था, तो पुरोहित होता था जिसको हम बोलते हैं प्रीस्ट होते हैं ना, प्रीस्ट बड़े बड़े वो। उसके अलावा सेनानी होता था, वो कमांडर होता था ऑफ द आर्मी, ठीक है, सिंपल। एंड इसका अगर हम बात करें तो there were two popular bodies is called आपके सभा एंड समिति। यूपीएससी का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है ये, है ना। उसके अलावा बहुत ज़्यादा एग्जामिनेशन में भी आ रखा है। तो जो आपके सभा होती थी ये बेसिकली बात करते हैं काउंसिल ऑफ एल्डर्स, ये होती थी काउंसिल ऑफ एल्डर्स। एंड जो आ, आ, हम बात करते हैं जो बेसिकली आपकी समिति होती थी वो होती थी जनरल असेंबली, यानी कि गांव में जितने भी आपके एलिजिबल लोग हैं ना, वो क्वालिफिकेशंस होती थी यार समिति का भी बनने का। हालांकि बोलते थे कि आम जन की बैठक है ये, है ना, उसमें भी होना चाहिए कि आपके आदमी होना चाहिए हो आप, है ना, मैन होना चाहिए एंड सर्टेन एज होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें। तो सभा कौन होती थी आपकी? काउंसिल ऑफ एल्डर्स। समिति कौन होती थी? जनरल असेंबली, इसको हम बोलते हैं, ठीक है। सोशल लाइफ की अगर अपन बात करें ड्यूरिंग दी ऋग्वेद, भूलना मत, हमेशा कॉन्टेक्स्ट याद रखना, ऋग्वेद की अपन बात कर रहे हैं, ऋग्वैदिक एज की।
Okay, sorry for the handwriting यार। ऋग्वैदिक सोसाइटी की अगर बात करें तो पैट्रियार्कल है। अभी मैंने बताया ना कि क्वालिफिकेशंस, एलिजिबिलिटी होती है इन सबको लेकर के, वही सब चीज़ें हैं। एंड बेसिक यूनिट जो होती थी सोसाइटी की वो आपके फैमिली और ग्राहमम, ठीक है। The head of the family was known as आपका गृहपति, सिंपल। मोनोगेमी ही बेसिकली जनरली प्रैक्टिस की जाती थी, while polygamy was prevalent among the royal and noble families. यानी कि एक राजा जो हुआ करता था वो क्या करता था, एक सारी काफी ज्यादा रानियां रख सकता था, लेकिन there is no way another, there is no way around, right. तो बेसिकली वाइस वर्सा ना हुआ करता था। Women were given equal opportunities as men for their spiritual and intellectual development. That is very interesting thing, बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से ध्यान से सुनो। ये बेसिकली क्वेश्चन है आपका कि भाई ऋग्वैदिक टाइम में महिलाओं की जो परिस्थिति थी वो बहुत ही दयनीय थी, है ना। अब इसके ऊपर आपको टिप्पणी करनी है, राइट। अब आपको इसके ऊपर लिखना है, तो किस तरीके से लिखेंगे। देर वर वुमेन पोइट्स भी थे, जैसे अपाला, विश्वरा, घोषा, लोपामुद्रा, है ना, ड्यूरिंग द आपके ऋग्वैदिक पीरियड यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगी। उसके अलावा सर और क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, उसके अलावा सर मैम अगर आप बात करें तो जो विमेन्स हैं were also given attend the popular assemblies, वो असेंबली अटेंड कर सकती थी। And there was no child marriages and practice of sati was absent. Very very important and very prevalent and very authentic point आपको यहाँ पे देखने को मिला। Both men and women wore upper and lower garments made up of cotton and wool, है ना, सिंपल है ये, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अ वेराइटी ऑफ ऑर्नामेंट्स दोनों के द्वारा पहने जाते थे। Cow eating was prohibited since it was a sacred animal. और संपत्ति पता है कैसे पता लगती थी लोगों के पास कि आपके पास कितनी संपत्ति है, तो वो इसी से पता चलती थी, ठीक है, कि भाई किसके पास कितनी गाय है, है ना। सोशल डिवीजन जो था वो बहुत रिजिड नहीं था, तो ड्यूरिंग ऋग्वैदिक एज में अगर हम बात करें तो बहुत ही रिजिड नहीं था, लेकिन लेटर वैदिक पीरियड में ये और भी ज्यादा क्रूर, अगर हम बात करें क्रूर बनता गया, है ना, और ज्यादा रिजिड होता चला गया। एंड फिर बात करते हैं हम शूद्रास कहाँ से निकल करके आए। शूद्र, अच्छा आपको पता तो है ना चार वर्णास होते हैं, चतुर्वर्णास, चार वर्णास, उनके बारे में अपन बात करेंगे। अच्छा चार वर्णास में दलित किसमें आते हैं बताइए, है ना। एक तो होता है आपके क्षत्रिय, एक तो सबसे पहले ब्राह्मण, फिर क्षत्रिय, फिर वैश्यस एंड फिर शूद्रास। पता है दलित कौन होते हैं? दलित होते हैं जो पांचवा वर्ण है, दलित, ये होते हैं आपके outcast. That is very unfortunate कि भाई इस तरीके से इनको उस टाइम पे ट्रीट किया गया। तो आज बेसिकली हमको इसी तरीके की जो सोशल इविल से उन्हें खत्म करने पे बेसिकली काम करना चाहिए। तो आप कैसे काम करोगे इसको लेकर के? तो यार आप जो है हमारे स्टूडेंट्स हो, है ना, और आप यूपीएससी के एस्पिरेंट्स हैं, तो डेफिनेटली आप इसका तिरस्कार करना जहां पर भी कोई इस तरीके का डिस्क्रिमिनेशन आपको देखने को मिले, बिकॉज इट्स अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इलीगल ना, that is why. And individual level पर भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं यार, सब लोग भाई भाई तो हैं अपन, हम्म, कोई दिक्कत थोड़ी ना उसमें। इकोनॉमिक कंडीशन की अगर अपन बात करें तो ऋग्वैदिक पीरियड में पास्टोरल पीपल हुआ करते थे एंड देयर मेन ऑक्यूपेशन हुआ करता था कैटल रियरिंग, जो गायों को चराना वही उनका गायों का लालन पालन पोषण है ना, फिर उनसे आने वाले प्रोडक्ट्स का बार्टर कर लिया करते थे या फिर, फिर उन्हें ही कंज्यूम कर लिया करते थे, वही सब चीज़ें। And their wealth was estimated in terms of the cattle, बताया ना मैंने अभी भी मैंने बताया आपको, राइट। तो वो यही सब चीज़ें। When they permanently settled in the North India, they began to practice agriculture. Very very important and very very interesting, क्योंकि जब हम बात करते हैं सर एंड मैम, ये तो हम बहुत आगे आ गए, एग्रीकल्चर तो बहुत पहले से प्रैक्टिस हो रहा है ना, मेटल एज से ही हो रहा है। हमने बात करी थी नियोलिथिक एज से आपका एग्रीकल्चर आ गया था बड़े लेवल पर, है ना, वो सारी चीज़ें। उसके बाद अगर हम बात करें with the knowledge and use of iron, they were able to clean forest, यानी कि कटाई कर सकते थे ये। And more and more land लिया under cultivation, and carpentry was another important profession. देखो यहाँ पर पेड़ उग रहे हैं, है ना, जमीनें इनको चाहिए, क्यों? क्योंकि घर बनाने हैं इनको, क्या बनाने हैं? घर। अब घर बनाएंगे, पेड़ काटेंगे तो पेड़ तो कट गए ना, अब इनका क्या किया जाए? तो वो कहते थे कि भाई कारपेंटर ऑक्यूपेशन, यानी कि इन पेड़ से मिलने वाली लकड़ियों का कुछ ना कुछ अपन बना दे इस तरीके से जिनका हम यूज कर सकें। तो इस तरीके से सिविलाइजेशंस बनती हैं। Spinning was another important occupation, जिससे ये क्या करते थे आपके मटका पोट्री वगैरह होता था। गोल्ड स्मिथ जो सुनार होते थे, were active in making ornaments, है ना, उस टाइम पे। एंड ट्रेड जो था was conducted on a barter system, very very interesting and very very popular. उसके बाद अगर हम बात करें इन द लेटर टाइम्स, जो गोल्ड कॉइन्स थे आपके, जिसको निष्का बोलते थे, very very interesting point and very important point, highlight कर लो, मार्क कर लो। निष्का were used as a media of exchange in the larger transactions. Last बात करें अब अर्ली वैदिक पीरियड की अपन बात कर रहे हैं, अर्ली अर्ली ऋग्वैदिक एज की, राइट। तो ऋग्वेद में अगर अपन बात करें, ऋग्वैदिक आर्य जो होते हैं वो नेचुरल फोर्सेस को क्या करते थे, पूजा उनका किया करते थे, उनको माना करते थे, वर्शिप किया करते थे। एंड इंपॉर्टेंट ऋग्वैदिक गॉड्स अगर अपन बताएं तो पृथ्वी जो कि अर्थ है आपकी, अग्नि फायर है, वायु विंड है, वरुणा रेन है, एंड इंद्रा आपके थंडर है। अच्छा, सबसे बड़े जो अगर माने जाए ना, सबसे पहले अगर मैं बताऊं आपको तो देवता वो आपके अग्नि होते हैं। वाई अग्नि होते हैं? मैं यहाँ पर बात नहीं कर रहा हूँ एथिस्ट और जो थीस्ट होते हैं उनको लेकर के, मैं सिग्निफिकेंस बता रहा हूँ इंडियन कल्चर में किस तरीके से, क्यों बेसिकली शादी के टाइम पे अग्नि को, अग्नि के फेरे लिए जाते हैं, या फिर हवन कुंड में अग्नि क्यों जलाई जाती है। अग्नि basically the Agni Dev was actually the mediator, Agnidev was basically the mediator किसके बीच में, जो ह्यूमंस होते हैं एंड जो देवी देवताज होते हैं उनके बीच में, ये भी देवता ही है लेकिन जो भगवान होते हैं उनके बीच में क्या करते हैं ये एक्चुअली एज आपका मीडिएटर का काम करते हैं। यानी कि अगर कोई आपको खाना चढ़ाना है भगवान के, तो आप क्या करोगे, अग्नि के थ्रू दोगे वो। अब जिसको मानना है मानिए, ना मानना है ना मानिए, ये इंडियन कल्चर का पार्ट है, बता दिया यार, छोटी मोटी बातें है ना। And Indra was the most popular and among them during the early Vedic and next importance was Indra was Agni, ठीक है, पता चल गया यहाँ पर एग्जैक्टली। फीमेल गॉड्स भी थे जैसे कि अदिति एंड उषा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। And there were no temples and no idol worship during the early Vedic period. Very very interesting, very very interesting fact है ये कि उस टाइम पे ना तो आइडल वर्शिप की जाती थी, ना ही वहाँ पर मंदिर हुआ करते थे, ठीक है।
अच्छा, ज़्यादा नहीं है, थोड़ी देर में आपका कंप्लीट हो जाएगा। अगर मैं बात बताऊं आपको तो अभी हमने अर्ली वैदिक पीरियड की बात करी, अब इस वाले में अपन बात करेंगे लेटर वैदिक पीरियड में। लेटर वैदिक पीरियड की बात करेंगे, ये आपके एक हज़ार से छः सौ बीसी एज की टाइम की बात है। Do not ignore this, right, do not ignore this, वैदिक से क्वेश्चन आ रखे हैं। ओके, तो अगर अपन बात करें तो सतपथा ब्राह्मण जो थे refers to as the expansion of the Aryans to the eastern Gangetic plains. ठीक है, जो लोग बेसिकली पहले नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में राजस्थान पंजाब प्लेन्स पे रह रहे थे, वो टूवर्ड्स आपकी गंगा एंड ब्रह्मपुत्र के प्लेन्स की तरफ पहुंचने लग गए, है ना। मैंने कहा ना एक्सपेंड कर लिया था और एक टाइम पे इन्होंने पूरा आर्यव्रत बना लिया, है ना, यहाँ पर हमने डिस्कस किया था। एंड यहाँ पर लार्ज किंगडम्स बनने स्टार्ट हो गए आपके लेटर वैदिक पीरियड में। कुरु पांचाल हमने इनकी बात की थी, फिर कुरु पांचाल गिर गए, है ना, इनका फॉल हो गया। फिर क्या बना आपका, कोसाला बना, काशी बना, विदेह बना। ये बहुत प्रोमिनेंट घरानास हुआ करते थे, घरानास नहीं बोलूंगा, किंगडम ही बोलूंगा, साम्राज्य थे ये। इनके फेमस रूलर अगर मैं बताऊं तो काशी के फेमस फेमस रूल थे अजात शत्रु, जबरदस्त रूलर था आपका, है ना, काशी का। उसके बाद जनक, जो कि कहाँ के थे, विदेह के, इनकी कैपिटल थी मिथिला। अब आपको पता होगा किस तरीके से जो जो है वो आपके माइथोलॉजी से बात करें तो कनेक्ट कर सकते हैं ना। द लेटर वैदिक टेक्स्ट जो अगर हम बात करें इसको लेकर के, तो तीन डिवीजन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे आ, इंडिया का। तो पहला आपका आर्यवर्त, दूसरा मध्य देश एंड दक्षिणपथ। ठीक है, तो साउथर्न बोलते हैं दक्षिणापथ को, मध्य देश सेंट्रल इंडिया को, नॉर्थ में हम बोलते हैं आर्यव्रत। ठीक है, इतना क्लियर है आपको। लेटर वैदिक पीरियड हम यहाँ पर देख रहे हैं, लेटर पीरियड, लेटर वैदिक एज यहाँ पर देख रहे हैं हम। ओके, तो इस टाइम पे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से रही होगी, तो लार्जर किंगडम्स यहाँ पर हुआ करते थे during the later Vedic period. And उसके अलावा मेनी बहुत से जन जो थे, जना जो थे, जो कि मैंने क्या कहा था, है ना, कुल कुल बनाते हैं आपके जना, अपना ग्राम ग्राम बनाते हैं जना, है ना, हमने इस तरह की बात की थी। ये मिलकर के इन्होंने फ्रॉम जना पदार्थ टू राष्ट्रज, एंड इन्होंने लेटर वैदिक पीरियड में ये जो जितने भी जना हुआ करते थे ये बहुत सारे आ, आ गए एक तरफ, है ना, इन सब ने क्या बना दिया, बहुत सारे आपके राष्ट्र। तो ये बड़े बड़े यहाँ पर किंगडम्स यहाँ पर बनना स्टार्ट हो गए थे। ठीक है, एंड किंग परफॉर्म आपके वेरियस रिचुअल्स किंग बनने के पहले, एंड इंक्लूड आपके राजसूय यज्ञ, जिसको कॉन्सिक्रेशन सेरेमनी बोलते हैं, अश्वमेध यज्ञ, हॉर्स सेक्रीफाइस जिसको बोलते हैं, और वाजपेयी यज्ञ जिसको हम क्या बोलते हैं, chariot race. Very very important, very very important. ठीक है, तो टाइप्स ऑफ यज्ञ में हम इसको बात करते हैं। एंड जो किंग्स था also assume the titles like राज, जब हम बात करते हैं राष्ट्र विश्वजनन, है ना, और उसके बाद हम बात करते हैं लॉर्ड ऑफ ऑल रथ, जब हम बात करते हैं अहिल भुवनपति, है ना, एक रथ सम्राट, ये आपके सोल रूलर जिसको हम बोलते हैं। तो ये सब आपके कहाँ पर पॉपुलर हो गए थे ये टाइटल्स, ये आपके लेटर वैदिक एज में ही। एंड उसके बाद हम बात करें a large number of new officials को भी इस टाइम पे लाना स्टार्ट हो गए, है ना, इन एडिशन टू दी जो आपके पुरोहित था, सेनानी था और ग्रामणी था। पुरोहित हमने देख लिया, सेनानी देख चुके हैं, ग्रामणी देख चुके हैं। लोअर लेवल्स पर अगर अपन बात करें तो एडमिनिस्ट्रेशन में विलेज असेंबलीज हुआ करती थी, है ना, मैंने बताया था आपको। एक तो होती सभा।
एक होती थी सब समिति। तो हम इन समिति की यहाँ पर बात कर रहे हैं। And the importance of samiti and sabha had diminished during the later Vedic period, जो कि हमारे अर्ली वैदिक पीरियड में बहुत डोमिनेंट थी। तो ये जो थे ना सभा समिति, ये थे एग्जिस्टेंस में थे, गायब नहीं हो गए पूरे, लेकिन अब इनकी पूछ कम हो गई थी, इनकी इंपॉर्टेंस हो गई थी बहुत कम। ठीक है सर मैम, यहाँ तक कंप्लीट है आपका। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं भाई। देखो बहुत, ये बहुत हाई यील्डिंग बेसिकली मैं आपको बता दूं, ये, ये बहुत हाई यील्डिंग लेक्चर है आपके, बहुत हाई यील्डिंग है, यानी कि बेसिकली मेहनत कम और यहाँ से आउटपुट आप ज़्यादा निकाल करके लेके जाओगे। ठीक है, तो इकोनॉमिक कंडीशन लेटर वैदिक एज की बात कर रहे हैं, लेटर वैदिक एज की यहाँ पर बात करें, भूलना कभी मत। तो आयरन जो था वो एक्सटेंसिवली इस्तेमाल किया जाता था, है ना, नियोलिथिक वालों ने ढूंढा एंड अर्ली वैदिक वालों ने इस्तेमाल करना स्टार्ट किया, एंड आयरन वालों ने तो इसको अच्छे से ही चूज डाला, राइट। क्यों? क्योंकि इसके इस्तेमाल जो है बड़े लेवल पर यहाँ पर इन लोगों ने करना। तो एग्रीकल्चर जो था यहाँ पर चीफ ऑक्यूपेशन था, वहां पर क्या था आपके कैटल रियरिंग, है ना, and they were having knowledge of आपके मैन्योर, सोचो मैन्योर तक की भी इनको नॉलेज यहाँ पर इन्होंने पा ली थी। लेटर वैदिक पीरियड में अगर हम बात करें तो वहां पर उनको पता था समुद्र के बारे में, एंड ये बेबीलोन है ना, कहाँ पर है आपके बेबीलोन बताइए मुझे, है ना, ये अपन ग्रीस जाते हैं तो रास्ते में नहीं पड़ता, बिल्कुल पड़ता है, है ना। तो ये उन कंट्रीज से क्या करते थे, ट्रेड करते थे, बताइए। A class of the class of hereditary merchant जिनको वाणिया बोलते हैं, कम इनटू एग्जिस्टेंस, ठीक है, वाणिया जिनको हम बोलते हैं बनिया, है ना, वो यहाँ से निकले। वैश्याज ऑल्सो uh, बात करें carried on trade and commerce and they organise themselves into the guilds known as आपके गणाज, इनको वो बोलते हैं। Besides Nishka of the Rig Vedic period, gold silver coins was also were very well known, जिसको हम क्या बोलते थे, सतमण एंड कृष्णला, ठीक है, क्या बोलते थे, गोल्ड को तो हम बोलते थे शतमला एंड इसको क्या बोलते थे हम, कृष्णला। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आप याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से बता दूं आपको। सोशल लाइफ की बात करें तो फोर डिवीजन ऑफ सोसाइटी थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। जो ब्राह्मण थे वो आपके हायर पोजीशन पे थे, क्षत्रिय उसके बाद, एंड फिर वही सब चीजें है ना, बता चुका हूं मैं आपको। एक बार आप जा करके टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, वहां पर मैंने कुछ चीजें शेयर करी है इस चीज को लेकर के। जो पावर ऑफ फादर था इंक्रीज ड्यूरिंग द आपके later Vedic period and there was no improvement in the status of women. तो वही जो चुने हुए दो चार राइट्स थे वही थे उनको, उसके अलावा कुछ नहीं था। They were still considered inferior and subordinate to the man, ये था। Women also lost their political rights and to attending the salary assemblies, जो कि अर्ली वैदिक पीरियड में था उनको, मैंने बताया था आपको, है ना। तो यहाँ पर आकर के और खत्म हो गया। तो कुल मिलाकर के जो अर्ली वैदिक पीरियड था, अर्ली वैदिक पीरियड से जब हम लेटर वैदिक पीरियड में आए तो वुमेन्स की कंडीशन जो हो गई बहुत खराब, वुमेन्स की कंडीशन फर्दर खराब हो गई, जिंदगी में नहीं बोलोगे अब आप, अगर आपने इसको पढ़ा होगा तो। चाइल्ड मैरिज की बात करें तो हैड बिकम कॉमन, तो उस टाइम पे चाइल्ड मैरिज भी नहीं थी, इस टाइम पे चाइल्ड मैरिज भी आ गई। And according to the Aitareya Brahmana की एक daughter has been described as a source of misery. सोचो कि भाई जो है हमारा दुख का कारण है, सोर्स है दुख का, ऐतरेय ब्राह्मण के अकॉर्डिंग।
And however the women in the royal household enjoyed certain privileges, लेकिन फिर भी उनको बहुत सारी थी, है ना, पर्दा प्रथा वगैरह सब यहाँ पर सही स्टार्ट होना स्टार्ट हो गए थे। यानी कि महिलाओं का जो उत्पीड़न, जो उत्पीड़न था वो यहीं से स्टार्ट होना स्टार्ट हो गया था, बेस बना रहा था ये वाला आपका जो लेटर वैदिक पीरियड है, पीरियड एज है। हम्म, रिलीजन को ले लें तो रिलीजन में आपके अपन गॉड्स जो थे of the early Vedic period like Indra and Agni, वो तो यहाँ पर खत्म हो गए, उनका तो यहाँ पर इंपॉर्टेंस ही खत्म हो, हो रखा था। लेकिन नया यहाँ पर आने लग गए जिसको प्रजापति, जिनको क्रिएटर बोलते हैं, विष्णु। ये प्रजापति कोई नहीं, ब्राह्मण ही है, मतलब जब बात करते हैं ब्रह्मा। हम्म, विष्णु की अगर हम बात करें the protector and Rudra the destroyer has become more prominent in the later Vedic period. तो अगर आप देखें ना फ्रॉम, फ्रॉम द पर्सपेक्टिव, अगर आप कंपेयर करें अर्ली को, जब हम बात करते हैं, टू दी आपके लेटर से, तो इक्वली अपोजिट नहीं है, आपको इक्वली अपोजिट नहीं दिख रहे हैं क्या है? अगर आपने कंपेयर करके पढ़ लिया ना, there is no, there is no, there is nothing जो आपको रोक सके बेसिकली इसको याद करने के लिए। मुझे पता है यार, एज एन एस्पिरेंट जब हम थे, मैं बात करता हूँ कि भाई कंफ्यूजन बहुत होता है इस चीज़ को लेकर के, भाई अर्ली पीरियड में क्या हुआ वैदिक टाइम में, है ना, लेटर वैदिक पीरियड में क्या हुआ, बस वही सारी चीज़ें यार बता दिया मैंने आपको ये, है ना। अब इंपॉर्टेंस ऑफ प्रेयर्स जो थी वो कम हो गया एंड सेक्रीफाइसेस बढ़ने लग गए यहाँ पर। तो कुल मिलाकर के समाज का, अ, अगर कोई भी कुरीतियाँ अगर डेवलप हुई तो वो लेटर वैदिक में ही हुई। प्रीस्टहुड जो था वो प्रोफेशन बन गया एंड उसको हेरिडेटरी बना दिया, पुरोहित का बेटा पुरोहित, एंड पुरोहित बेसिकली राजा बनेगा भी क्यों जब उसको सब कुछ राजा उसके इशारों पे नाचे, है ना। And rise of Buddhism and Jainism was direct result of the elaborated sacrifice. मैंने क्या कहा, इविल जन्म जम गए इनसे। किनका जन्म हुआ? इविल्स का, सोशल इविल्स का। लोग परेशान हुए हैं ना, जो लोग तो क्या है, जो आपके लोअर जो, अ, वर्णा के जो लोग थे, है ना, यहाँ तक कि वेश्यास को भी, वो भी बेसिकली परेशान तो थे ही ना तरीके से। And authors of Upanishads which is the आपका essence of Hindu philosophy, turn away from the useless ritual and instead of the true knowledge, जो कि जनान ज्ञान इसको बोलते हैं, फ्रॉम पीस एंड सेल्वेशन, इनकी तो महत्वता ही खत्म हो चुकी थी यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ ये आपका लेटर वैदिक एज और अर्ली वैदिक एज खत्म हो चुका है। बात करेंगे जैनिज्म एंड बुद्धिज्म की, ठीक है, ओके। अब, अ, जब इतनी कुरीतियां वगैरह ये सब चल रही थी, जब हम बात करते हैं किसकी, तो उजागर होते हैं भैया यहाँ पर दो सबसे इंपॉर्टेंट, अ, सेक्ट है ना, एक तरीके से अगर अपन कहें इनको, अगर ये कहना सही होगा तो जैनिज्म एंड बुद्धिज्म की यहाँ पर हम बात करना स्टार्ट करेंगे। And these are very very important, uh, from the perspective of examination. यार बहुत क्वेश्चन आप यहाँ से आ रखे हैं, ठीक है। तो सिक्स सेंचुरी बीसी में अगर हम बात, बात करें, बहुत वंडरफुल, बताए। इसके अलावा अगर हम बात करें, यहाँ तो ये हो रहा है, ग्रीस में क्या हो रहा है, ग्रीस में एथेंस में क्या हो रखा है, है ना, वहां पर भी जबरदस्त फिलोसोफर है कि नहीं है, अगर उनके बारे में जानना है तो लिंक इन द डिस्क्रिप्शन है, you will find that, right, okay. अब बुद्ध यहाँ पर आए, बहुत ग्रेट थिंकर्स हैं, महावीर आए, हेराक्लिटस, जोरास्ट्रस, सुना, कन्फ्यूशियस।
चाइना में, है ना, लाओत्सी आपके चाइना में। तो इन सब के बारे में मैंने बता रखा है यार, एक बार जा करके डिस्क्रिप्शन में से देख सकते हैं आप। एंड इंडिया की जब हम बात करें तो रिपब्लिकन इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर बहुत स्ट्रांग हो गए थे सिक्स सेंचुरी बीसी में। एंड ये राइज ऑफ हेटेरोडॉक्स सेक्ट्स की यहाँ पर अपन बात करते हैं अगेंस्ट दी ऑर्थोडॉक्स सेक्ट्स। अब ऑर्थोडॉक्स, ऑर्थोडॉक्स सेक्ट्स कौन से थे, जो कि हिंदुइज्म में उस टाइम पे काफी सारे सेक्ट्स थे, है ना, एंड मेजरली तो हिंदुइज्म यहाँ पर बहुत डोमिनेंट था, है ना। तो वही सब चीजें, ये बहुत राइट्स एंड रिचुअल्स करे किया करते थे। अब बहुत सारे इनमें से ना दो सेक्ट्स जो सबसे, आ, सबसे अगर हम बात करें तो सक्सेसफुल हुए, एक हुए जैनिज्म, दूसरे हुए बुद्धिज्म। तो राइज का कॉज क्या रहा? प्राइमरी कॉज तो यही था कि भाई जो, अ, रिलीजियस अनरेस्ट था लोगों के अंदर इन इंडिया में सिक्स सेंचुरी बीसी में, क्योंकि अब हिंदुइज्म की तो प्रैक्टिसेस इस तरीके की हो रखी थी वहां पर, एंड सेक्रीफाइशियल सेरेमनीज बहुत ज्यादा थी और बहुत एक्सपेंसिव थी, एंड वो कंपलसरी भी थी। सुपरस्टिशियस लोगों में था बिलीव्स, है ना, एंड उनके जो मंत्रास थे वो कंफ्यूज बेसिकली कर दिया लोगों को। उसके अलावा जो उपनिषद्स की टीचिंग थी an alternative to the system of sacrifice were highly philosophical in nature and therefore not easily understood by all. And इसका फायदा कौन उठाते थे? जो आपके सो कॉल्ड पढ़े लिखे हुए उस टाइम पे लोग हुआ करते थे, उसका इंटरप्रिटेशन बिगाड़ करके अपने हित के लिए वो इस्तेमाल किया करते थे। And need was fulfilled by the आपके teaching of Buddha and Mahavira. ये निकल पड़े दो क्षत्रिय, अ, राजाओं के बच्चे, है ना, निकल पड़े किस राह पर भाई, ऐसी जो राह है कि दुनिया को बदल दी भाई इन लोगों ने, दुनिया बदल दी। Other than this religious factors, social and economic factors भी थे जिन्होंने, अ, rise of these two religions को अगर अपन बात करें तो वो इसको उजागर किया। जो रिजिड और टिजिड कास्ट सिस्टम था प्रिवेलेंट इन इंडिया, जो generated tensions in the society, है ना, काफी ज्यादा अनरेस्ट एंड टेंशन हुआ था। Kshatriyas had resented the domination of the priestly class, and जब बुद्धा एंड महावीर जो महावीरा थे हमारे, उन्होंने वो भी क्षत्रिय ही थे। उसके अलावा ट्रेड की ग्रोथ काफी हुई, led to the improvement in the economic condition of the Vaishyas. As a result they wanted to enhance their social status, but the orthodox varna system did not allow this, है ना। पैसा आ गया लोगों के पास, वैश्यास के पास, लेकिन वो फिर वही है यार, हायरार्की में ऊपर जा ही नहीं सकते। क्यों नहीं जा सकते? Because of the rigid caste system in the varna system. उन्होंने कह दिया कि भाई तू तीसरा है ना तो तीसरा ही रहेगा, तू चाहे कितने भी पैसा लिया तू, चाहे अंबानी क्यों ना हो तू, लेकिन अगर कास्ट तेरी नीचे तो नीचे तो रहेगा। वही चीजें यार, वही सब चीजें हैं, है ना। तो अगर अपन वर्धमान के बारे में जाने, वर्धमान महावीरा ग्रेट ग्रेट, अ, पर्सन, है ना, एंड 539 बीसी से 467 बीसी तक ये जिए, है ना, एंड 24 तक तीर्थन करते ही है जैन ट्रेडिशन के, यानी कि इनके पहले 23 तीर्थंकर भी आए थे, है ना, 23 तीर्थंकर, तीर्थंकर भी आए थे, लेकिन इनका सबसे ज्यादा नाम हुआ बिकॉज ये मास्टर्स तक पहुंचने में बहुत सक्सेस रहे हैं। एंड ही वाज, ये आपके कुंडग्राम में, वैशाली में, near Vaishali, to Kshatriya present, to Kshatriya parents आपके जो Siddhartha and Trishala, very very important and contemporary थे ये आपके, है ना, अ, बुद्धा के।
इनकी शादी हो गई थी यशोदा से, इनका, इनकी एक डॉटर थी। थर्टी की एज में ये एसेटिक हो गए एंड बारह साल तक इन्होंने भ्रमण किया, बारह साल तक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बारह साल तक। ये वहां कर लो यार, इस पर तो क्या ही बताऊं मैं, हर चीज इंपॉर्टेंट है। थर्टींथ ईयर इनको पेनेस मिला एंड हाईएस्ट स्पिरिचुअल नॉलेज, जिसको क्या बोलते हैं, कैवल्य ज्ञान, इसको कैवल्य बोलते हैं हम, कैवल्य, कैवल्य ज्ञान इसको अपन बोलते हैं। Thereafter he was called Mahavira and the Jina, क्या बोलते हैं, Jina. And he preach his doctrine for thirty year, तीस साल तक ये स्प्रेड करते हुए बहत्तर साल की एज में पाव नियर राजगृह, वहां पर जाकर के इनकी डेथ हो गई। कभी मिले नहीं बुद्धा से, मिलना चाहिए था यार, क्या ही कॉन्वर्सेशन हुआ होता ना यार, सोचो आप, है ना, उस टाइम पे। तो महावीरा की टीचिंग कुछ इस तरीके से थी, उन्होंने तीन प्रिंसिपल दिए जैनिज्म के, जिसमें से एक था आपका त्रिरत्ना, थ्री जेम्स जिसका हम बात करते हैं। एक है राइट फेथ, है ना, मतलब तीन, ती, तीन रत्नास में आपके थे, एक राइट फेथ, राइट नॉलेज, राइट कंडक्ट। तो राइट फेथ जो था is the belief in the teachings and wisdom of Mahavira. Right knowledge जो था आपका is the acceptance of the theory that there is no god and that the world has been existing without a creator and that all object possess a soul, यानी कि हर कण में आपके जो है सोल बसी हुई है, आत्मा है वही सब में। एंड ये बात करते हैं दूसरा राइट कंडक्ट की। राइट कंडक्ट का मतलब इसके अंदर पांच ग्रेट वाउज हैं। अच्छा, अगर जैनिज्म की बात करें तो बहुत सारी वाउज है, लेकिन हम पांच ही पढ़ते हैं <coughs> कि भाई नॉट टू इंजर लाइफ, झूठ ना बोलें, चोरी ना करें, प्रॉपर्टी एक्वायर ना करें, है ना, इमोरल लाइफ नहीं जीनी है आपको। महावीरा ने जो अथॉरिटी वेदास की उनको रिजेक्ट कर दिया था। एंड इसके अलावा अगर हम बात करें एंड जो वैदिक वैदिक रिचुअल्स थे उनको भी क्वेश्चंस उन्होंने किए थे खड़े। Even the practice of agriculture was considered sinful. Why? देखो जब एग्रीकल्चर किया जाता है तो वहां पर की जाती है जुताई। एग्रीकल्चर में क्या की जाती है, जुताई आपकी की जाती है। उससे क्या होता है, भाई बीज बोने हैं तो खोदना तो पड़ेगा ना आपको, तो उसमें क्या होता है कि भाई जो बहुत सारे इंसेक्ट्स होते हैं उनकी उनकी किलिंग हो जाती है। एंड हर कण में अगर अपन बात करें कि सोल होती है तो सोल की सोल को मारना जितना उसका बराबर होता था। जैनिज्म, बुद्धिज्म बहुत डिटेल में पढ़ना है तो बताएं मुझे, है ना, लेकर के आऊंगा सेपरेट लेसन में। लेकिन अभी तो हम हमारे Daily Targets पूरे करने बहुत जरूरी है। उसके अलावा अगर टाइम रहेगा तो डेफिनेटली आपके लिए लेकर के आऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए तो बताना आपको पड़ेगा ना, तो बताइए मुझे। डॉक्ट्राइन ऑफ एसेटिज्म अगर हम बात करें, renunciation was also carried to the extreme lengths by the practice of जैसे कि starvation, nudity and other forms of self torture. ये यहाँ पर इसकी बात है, थोड़ा सा सख्त है यार ये रिलीजन जैनिज्म के अपन बात करें। जब इसका स्प्रेड हुआ तो महा, जो महावीरा थे उन्होंने संघ की यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया to spread his teachings, and दोनों को ही मैन एंड वुमेन दोनों को ही संघ का हिस्सा ये बनाते थे, ठीक है। एंड जैनिज्म का रैपिड स्प्रेड तो हुआ was due to dedicated work of आपके मेंबर्स ऑफ द संघ की जो टीचिंग्स हुआ करती थी ये तो दे देते थे। जो uh, अगर अपन बात करें तो संघा में जो लोग हुआ, हुआ करते थे वही इन राइटिंग्स को लेकर के फिर स्प्रेड करते थे। इसके अंदर दोनों होते थे, मॉन्क्स होते थे और फॉलोअर्स होते थे। मंक्स तो वो हो गए जो बेसिकली अब बैठ करके प्रवचन देंगे, ज्ञान लेंगे। फॉलोअर्स होते थे जो बेसिकली उनको फॉलो करते थे, सिंपल।
अब रैपिडली ये वेस्टर्न इंडिया में एंड कर्नाटका में काफी ज्यादा स्प्रेड हुआ। एंड चंद्रगुप्त मौर्य जो थे, है ना, आ, उसके अलावा Kharavela of Kalinga and royal dynasty of South India such as Ganges and Kadambas, Chalukyas and Rashtrakutas, इन्होंने क्या किया, जैनिज्म को क्या किया इन्होंने, जैनिज्म को अपनाया, है ना, एंड इसको पैट्रोनाइज किया। By the end of fourth century, आपको पता है ना चंद्र चंद्रगुप्त मौर्य, अच्छा ये वाली वीडियो देखो, आपको डिस्क्रिप्शन में बेसिकली लिंक मिल जाएगा, जिसके अंदर मैंने चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बताया है कि भाई उन्होंने किस तरीके से जैनिज्म में अपना साम्राज्य त्यागने के बाद क्या किया, कहाँ गए वो, है ना, उसके बारे में मैंने बताया। तो by the end of fourth century BC BC की अपन जब बात करते हैं, there was a serious famine famine basically पड़ी थी गंगा वैली में। तो बहुत सारे जैन मॉन्क्स कहाँ चले गए, आपके चले गए वो श्रवण बेलगोला में, कहाँ पर, कर्नाटका में, चंद्रगुप्त के साथ, है ना, एंड जो कि भद्र भद्रबाहु बेसिकली बाहु हुए ये बाहु, है ना, उसने इसको लीड किया था। And those who stayed back in the North India, उनको वो बेसिकली स्थल बाहु के अंडर थे, एंड उन्होंने अपना कोड ऑफ कंडक्ट ही चेंज कर दिया था। फिर बाद में कोड ऑफ कंडक्ट उन लोगों ने चेंज कर दिया, एंड जो बेसिकली यहाँ से ये डिवीजन क्रिएट हुआ यहाँ पर, ठीक है, एक फेमाइन ने दो सेक्ट बना दिए एक पर्टिकुलर जैनिज्म के अंदर। तो जो बेसिकली इसका ये डिवीजन हुआ जैनिज्म में, इसको हम बोलते हैं श्वेतांबर, कौन, व्हाइट क्लेड होते हैं, और दूसरे आपके दिगंबर, ये स्काई क्लेड होते हैं आपके, ठीक है। तो जो चले गए थे वो तो हो गए आपके, आ, जब हम बात करते हैं दिगंबर, जो रहेगा वो उसको श्वेतांबर बोलते हैं। फर्स्ट जैन काउंसिल, यहाँ से क्वेश्चन आ रखे हैं। फर्स्ट जैन काउंसिल जो थी आपके वो पाटलिपुत्र में हुई थी, स्थल बाहु ये लेकर के आए थे, ये लीड इन्होंने बेसिकली इन्होंने करवाई थी, एंड जो लीडर थे बेसिकली दिगंबर्स के, एंड ये थर्ड सेंचुरी बीसी में आपके हुई थी। सेकंड की अगर हम बात करें जैन काउंसिल, तो ये वल्लभी में हुई थी फिफ्थ सेंचुरी एडी में, हजार साल बाद, है ना, लगभग। Final compilation of Jain literature called twelve Angas was compiled in this, जब हम बात करें इन दिस काउंसिल। उसके अलावा थर्ड हुई, फोर्थ हुई, है ना, ये ये बात हम करेंगे जब इन डिटेल हमको देखना है, ठीक है सर मैम। लेकिन इतना इंपॉर्टेंट था अभी तक जैनिज्म में हमने यहाँ पर देखा, क्वेश्चन बन जाएंगे यहाँ से। नेक्स्ट बात कर लें बुद्धिज्म की, तो जो हमारे गौतम बुद्ध जो थे, जिनको सिद्धार्थ उनका ओरिजिनल नाम था, ये फाउंडर थे बुद्धिज्म के। एंड 567 बीसी में हुए लुम्बिनी में, बेसिकली आपके कपिलवस्तु में, कहाँ पर, कपिलवस्तु, बहुत इंपॉर्टेंट। इनके फादर जो थे शुद्धोधन, वो शाक्य क्लेन के लीडर थे, एंड उनकी माँ, उनकी मदर थी माया देवी, ठीक है। ये भी बहुत ही पावरफुल घराने से थी। आई वांट यू टू कि भाई रिसर्च करो इनकी माँ माँ जो थी माया देवी कौन से घराने से थी, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। Okay, he was brought up by his aunt Prajapati Gautami, and ये 16 की एज में इनकी शादी हो गई यशोधरा से, एंड इनका बेटा था राहुल। यस, राहुल इतना पुराना नाम है, तो आज तो बहुत कॉमन है ना, हाँ बहुत कॉमन है। The sight of an old man, ये इनको देखने को मिला जब ये पहली बार घर से निकले, आप सबको पता है कहानी तो। A deceased man, a corpse and ascetic, and इन्होंने फिर अपनी जो ये वर्ल्डली लाइफ है उसको त्याग करके कहाँ चले गए, 29 की एज में ये अपना घर छोड़ देते हैं। एंड uh, सात साल तक इन्होंने कहाँ पर ट्रेवल किया एंड मेट सेवरल टीचर्स, लेकिन किसने भी नहीं, किसी ने भी इनकी मदद नहीं की एनलाइटनमेंट के लिए। तो फिर इन्होंने एट लास्ट खुद ही जाकर के बोधि ट्री के नीचे बैठ गए बोध गया में, एंड इंटेंस पेनेंस किया गया इनके द्वारा, बहुत कड़ी तपस्या यहाँ पर इनके द्वारा की गई। एंड जब हम बात करें 35 की एज में इनको निर्वाण प्राप्त हो गया, इनलाइटनमेंट प्राप्त हो गया, ठीक है। Since then he became to be known as आपका बुद्धा एंड इनलाइटेंड वन। उसके बाद अगर हम बात करें हिज फर्स्ट सरमन जो सारनाथ में दिया गया था, बनारस के पास है ये, ठीक है। फॉर द नेक्स्ट 45 इयर्स इन्होंने क्या किया, as life of preacher ji, enlightenment इनको हो गया। उसके बाद ये 45 साल तक घूमते फिरते रहे एंड 80 साल की एज में कुशीनगर में जाकर के इनका हो गया डेथ, इनकी डेथ हो गई। उसको क्या बोलते हैं, महापरिनिर्वाण। मोस्ट इंपोर्टेंट डिसाइपल जो अगर बुद्धा की अगर हम देखें तो सरिपुत्ता, मोगलन्ना, आनंद, कसप्पा और उपाली इसमें से। एंड किंग्स की अगर हम अगर अपन बात करें तो प्रसन्नजीत कोसाला के थे एंड बिंबिसार अजात शत्रु मगध अंपायर के थे। इन्होंने इनके डॉक्ट्राइंस को एक्सेप्ट किया है ना, अजात शत्रु एंड बिंबिसार है ना, इन सब की, ठीक है। एंड अगर हम बात करें चंद्रगुप्त तो पूरा ही अगर हम बात करें तो अच्छा हाँ, चंद्रगुप्त ने तो जै, जै, जैनिज्म को अपनाया था, राइट। एंड बुद्धा की अगर हम बात करें तो ये बनारस, राजगीर, श्रावस्ती, वैशाली, नालंदा एंड पाटलिग्राम, यहाँ पर ये बेसिकली इन्होंने विजिट की थी वाली प्लेसेस, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, कभी भूलना मत। इनकी टीचिंग्स के बारे में अगर मैं थोड़ी बातें बताऊं तो फोर नोबल, नोबल ट्रूथ्स का इन्होंने बात करी, the world is full of suffering, the cause of suffering is desire, the desire to get rid of is आपका सफरिंग कैन बी रिमूव्ड, ठीक है, ओके। तो ये चार बातें यहाँ पर इन्होंने की। एंड ये हम बात करें this can be done by following the eight fold paths, यानी कि चार सत्य बता दिए हमने, चार सत्य इन्होंने यहाँ पर बता दिए। एंड ये कहते हैं कि भाई अब इन सत्य को भाई अमल में कैसे लाया जाए, तो आपको एट फोल्ड पाथ यहाँ पर फॉलो करना पड़ेगा। एंड इन एट फोल्ड पाथ में से आपका जैसे कि ये राइट व्यू, दृष्टि आपका सही होना चाहिए, दृष्टि आपकी, right resolve, sorry, right speech, right conduct, आपके right livelihood, right effort, right mindfulness and right concentration. Very very important, eight fold path, very tough. Buddha neither accepts God nor rejects the existence of the God. Very very important. Mark कर लो, हाईलाइट कर लो, जो करना कर लो। He laid great emphasis on आपका लॉ ऑफ कर्मा, कि जो कर्म करेगा जैसा भुगत वैसा ही होगा, है ना। He taught that the soul does not exist. Very very important, यही डिफरेंस है, यही डिफरेंस है जैनिज्म में और इसमें, main main important. Even under the gravest provocation he did not show the least anger और हेट्रेड एंड इंस्टेड आपके conquered everyone by his love and compassion. Very very important. And he was a rationalist आपके, है ना, साइंटिफिक बात करते थे, and who tried to explain things in light of reason and not on the basis of blind faith. यानी कि साइंस तो उस टाइम पे थी नहीं, लेकिन <laughs> हम बात करते हैं थी ऐसे तो, अगर हम बात करें तो, लेकिन आम जनता को कैसे समझाएं, तो उन्होंने रीजन का इस्तेमाल करते थे बहुत तगड़ा, है ना। And he did not make a direct attack on caste system, हालांकि ये अगेंस्ट थे सोशल डिस्टिंक्शन के एंड uh, ये जो ऑर्डर बना हुआ रखा है, है ना, उन सबके खिलाफ थे ये। तो Buddhism was more social than a religious revolution. तो ये वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख दिया ऐसे में तो छा जाओगे।
एंड इट टॉट आपका द राइट टू जो कोड ऑफ प्रैक्टिकल एथिक्स थे वो, and lay down the principle of social equality, ये यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर बात करी। उसके बाद अगर हम बात करें स्प्रेड की, तो जो बुद्धा है has two kind of disciples, जैसे कि आपके होते थे मॉन्क जिनको भिक्षु बोलते थे, एंड दूसरे होते थे ले वर्शिपर जो उपासक होते थे। सिंपल यार, नाम से पता चल रहा है, भिक्षुक और आपके उपासक, simple, very important. The monks were organised into the sangha for the purpose of spreading his teachings. उसके बाद अगर हम बात करें, the membership was open to all the persons in male female कोई भी हो, विदाउट एनी कास्ट रिस्ट्रिक्शंस। संघा की अपन बात करें, वो govern on democratic lines, very very important. And जो मगध थे, कोशाल थे, कौशाम्बी थे, उसके अलावा कुछ और, अ, जैसे कि, अ, अपन बात करें नॉर्थ इंडिया के रिपब्लिकन स्टेट थे, गणतंत्र जो थे, उन्होंने इसको बहुत ज़्यादा एम्ब्रेस किया। अशोका तो इतना ज़्यादा एम्पावर हो गया, इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो गए थे, उन्होंने एक्सेप्ट ही कर लिया धम्मा की जो नीति थी। And through the missionary efforts of Ashoka, जो इन्होंने बुद्धिज्म को स्प्रेड किया आपके Ceylon, Sri Lanka and West Asia तक भी, चाइना भी ले गया था। Thus a local religious sect was transformed into world religion. तो अशोका का ही धन्यवाद हमको यहाँ पर देना चाहिए, है ना। तो जो हमारी धरती है उसने दुनिया को युद्ध नहीं दिया, बुद्ध दिया है। कौन बोलते हैं ऐसे? हमारे प्यारे, <laughs> ठीक है, ओके, सबके प्यारे। बुद्धा काउंसिल की अगर हम बात करें तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट कर लो, मार्क कर लो, जो करना है कर लो, लेकिन कर लो भैया, है ना। सबसे पहले बात करें तो फर्स्ट जो बुद्धिस्ट काउंसिल थी आपके, वो राजगृह में आई, राजगृह में आयोजित की गई अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ आपके महा, जब बात करते हैं महाक्षप, ठीक है। एंड, एंड उनके इमीडिएटली आप जो बुद्धा की डेथ के जस्ट बाद में ही ऑर्गेनाइज कर ली गई थी कि भाई उनके जो थॉट्स है उनको रिकलेक्ट क्यों ना कर लिया जाए। And its purpose was to maintain the purity of the teaching of the Buddhas, है ना, वो सब चीजें। ओके, उसके बाद बात करते हैं सॉरी बुद्धिस्ट काउंसिल की। तो जो Buddhist council, second Buddhist council हुई वो वैशाली में हुई थी एंड 333 बीसी में। जो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल थी वाज हेल्ड एट आपके Pataliputra under the patronage of Ashoka, Moggaliputta Tissa, इन्होंने बेसिकली यहाँ पर इसमें पार्टिसिपेट किया, है ना। मोगलीपुत्र सॉरी ओके मैंने अशोका ना पैट्रोनेज था and Moggaliputta Tissa basically was the president, यानी कि उन्होंने प्रेसाइड किया ये। फाइनल वर्जन जो था वो त्रिपिटकस का, वो बेसिकली इसी फाइनल इसी में ही कंप्लीट हुआ था। फोर्थ काउंसिल की बात करें तो ये कश्मीर में हुई थी, कनिष्का के द्वारा की गई थी, है ना। एंड इसके चेयरमैन कौन, इसके चेयरमैन कौन थे आपके, किसने प्रेसाइड किया था, वसुमित्र ने। एंड अश्वघोष जो थे participated in this council, very very important, very very यार वेरी इंपॉर्टेंट है ये बहुत, अगर कुछ लेके जाना है बुद्धिज्म से तो ये ले लो आप।
The new school of Buddhism, जिसमें हम बात करते हैं Mahayana Buddhism came into existence during this council, ठीक है, तो ज्यादा पुराना ये है नहीं, तो महायाना बुद्धिज्म यहाँ से निकला। And the Buddhism they were preached by the Buddha and propagate by the Ashoka was known as the Hinayana. जो अशोका का था वो तो हीनयान था ना, ये याद रखना। जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट थे were collected and compiled some 500 years after the death of the Buddha, ठीक है। And they are also known as आपका त्रिपिटकास, जो कि कंप्लीट हुई थी थर्ड काउंसिल में, जिसको अपन बोलते हैं सुत्ता, विनय पिताका एंड अभिधम्मा पिताका, ये इसमें से मेजर है। एंड ये पाली पाली लैंग्वेज में लिखा गया था, very very important. Pali language was the most prevalent language at that time, ठीक है, मासेस की लैंग्वेज हुआ करती थी। तो फिर बुद्धिज्म जब इतने सारी चीजें हैं तो फिर उनका डिक्लाइन कैसे हुआ इंडिया के अंदर? अगर हम देखें तो डिक्लाइन कैसे हुआ चाइना में, साउथ कोरिया में, जापान में, एंड और भी हम बात करें तो इंडोनेशिया एंड जितने भी हम बात करते हैं म्यांमार, बताइए हर जगह तो यही है। आ, सारा हम देखें South Asia, South East Asia में बुद्ध है बुद्ध है, है ना। तो इंडिया में इतना क्यों नहीं है, बहुत सिकुड़ा हुआ जगह पे क्यों रह चुका है? जैसे धर्मशाला है ना, जो एरिया तिब्बत वाले से अपने बॉर्डर कर रखा है वो वहीं पर ही क्यों सीमित सा रह चुका है? तो इसका रिवाइवल की अगर हम बात करें, जो ब्राह्मणिज्म था वो वापस आ गया, जो भगवतिज्म था है ना, एंड पॉपुलैरिटी ऑफ बुद्धिज्म कम हो गई थी उस टाइम पे। ओके, जो पाली की लैंग्वेज का इस्तेमाल था, ये मासेस की लैंग्वेज थी पहली बात तो, was given up from the first century AD, यानी कि जो नई काउंसिल्स आने लगी ना, नई काउंसिल आने लगे, यानी कि जो नए प्रोपोगेटर्स आने लगे इनके, उन्होंने क्या करना स्टार्ट कर दिया कि भाई अब जो है जो प्रोपोगेटर्स थे उन्होंने नई लैंग्वेज को शिफ्ट कर दिया, वो वो बेसिकली संस्कृत पे आ गए थे जो कि इलाइट की लैंग्वेज थी। तो यहाँ से ही कटना स्टार्ट हो गई मासेस, एंड जिन लोगों से जनता कट जाती है उनसे हिस्ट्री कट जाती है भाई साहब, है ना। After the birth of the Mahayana Buddhism, the practice of idol worship and making offering led to the deterioration of the moral standards. ये बहुत खतरनाक काम यहाँ पर हुआ। And the attack of the Huns, हूणों ने जो अटैक किया फिफ्थ सिक्स सेंचुरी में, एंड जो तुर्किश इन्वेडर्स थे ट्वेल्थ सेंचुरी में, उन्होंने मोनास्ट्रीज को अफगानिस्तान में, एंड जब हम बात करते हैं सिंध वाले रीजन में, इतनी बड़ी बड़ी मोनास्ट्रीज थी, क्या ही बताया जाए आपको, कभी पिक्चर्स देखना। आतंकवादी संगठन एंड जो इन्वेडर्स थे, क्या हाल कर दिया उन लोगों ने, बम लगा करके उड़ाए थे उनको, तो बताइए। हम्म, बुद्धिज्म का अगर हम बात करें तो कॉन्सेप्ट ऑफ अहिंसा देकर के गई है, एंड इसके अलावा जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर है उसमें तो ज़बरदस्त काम इन्होंने किया है ना। स्तूपा जो सांची में बनाया गया, भरूच में बनाया गया एंड गया में बनाया गया। उसके अलावा चैत्याज, चैत्याज का होते थे जब ये प्रेयर्स वगैरह करते थे। विहाराज क्या होते थे जहाँ पर ये जितने भी भिक्षुक थे है ना, ये सारे रहा करते थे, विहाराज स्टे रूम्स थे ये। उसके अलावा हम बात करें तो रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटीज इन्होंने बनाई, जैसे कि आपके तक्षशिला में एंड नालंदा में, एंड आपके जब हम बात करें विक्रमशिला में। ऑक्सफोर्ड से भी ज़बरदस्त यहाँ पर अगर हम बात करें तो इनकी लैंग्वेज वो कोई कंपैरिजन ही नहीं है यार, क्या कहाँ नाम ले दिया मैंने ऑक्सफोर्ड का। बात करें लैंग्वेज की तो पाली एंड उसके अलावा अदर लोकल लैंग्वेजेस यहीं इसी टाइम पर डेवलप हुई ड्यूरिंग द टाइम, एंड जो टीचिंग्स थी बुद्धिज्म की इसी में स्प्रेड हुई थी।
तो इंडियन कल्चर का दो, दो, ए, उस- उसको स्प्रेड यहाँ पर अलग पार्ट में एशिया के अलग अलग हिस्सों में पहुंचाया आपके बुद्धिज्म ने, ये इसका कंट्रीब्यूशन है, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। तो हीनयान एंड महायान में डिजायर या बेसिकली अगर हम बात करें तो डिफरेंस क्या है वो देख लो। तो गौतम बुद्ध जो थे वो आपके इज लाइक अ टीचर, लेकिन महायान में उसको गॉड बना देते हैं। यहाँ पर बात करें तो सिंबल्स एंड वर्शिप के ही जैसे फुटप्रिंट्स हुए, फ्लावर हुए, उनको ये उनकी पूजा बेसिकली अगर हम बात करें उनको इस्तेमाल करते थे ये, ये वर्शिप करते थे आपके बुद्धा की इमेज को। उसके बाद अगर बात करें तो जो हमारे मेरिट एंड डीमेरिट वाज आपका dependent on the previous birth, यानी कि पिछले जन्म पे ये काम करते थे। एंड ये कहते थे they believe that the merit can be strengthened through the आपके रीबर्थ, जो पुनर्जन्म होता है, है ना, उसके कारण भी उसको आप कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट आता है आपका merit can not be transferred from one person to another person, लेकिन ये करते थे merit can be transfer from one person to another person by conducting आपके पायस एक्ट्स। अब पायस एक्ट यहाँ पे क्या हुआ पता है, करप्शन आ चुका था यहाँ पर। ये आपके यहीं की बात नहीं, वेस्टर्न कल्चर में भी था, क्रिश्चियनिटी में। और क्रिश्चियनिटी में तो अगर बात बताऊं तो इतना भयंकर आ चुका था कि भाई आपका कोई मान लीजिए मर चुका है आपकी फैमिली में, तो वो अब कहाँ पर जाएगा, वो कहेंगे कि नहीं वो तो हेल में जाएगा, हेल में। अब क्यों जाएगा, क्योंकि उसने पाप कर रखे हैं। तो कहे कि नहीं हमें तो उनको हेवन में पहुंचाना है, किस तरीके से क्या करा जाए। तो जो क्रिश्चियनिटी वाला था उस टाइम पे इतने आ, क्या बताएं बताइए आपको, उस टाइम पे कहते थे कि ये, ये, पर, ये चर्च के कुछ पेपर्स हुआ करते थे, उनका क्या नाम था मैं बता दूंगा आपको बाद में, कि भाई ये परचेज कर लो, है ना, तो और आपके जो है पाप सारे धुल जाएंगे इस तरीके से। तो जो हमारे जब हम बात करते हैं, बहुत सारे क्रिश्चियन रिफॉर्मर्स हुआ करते थे उस टाइम पे, जब उन्होंने आवाज़ उठाई तो उनको उठा करके जला दिया जाता था, सिंपल बात है। उसके अलावा अगर बात करें तो वेरी फ्यू रूलर्स जिन्होंने पैटर्नाइज किया हीनयान को, है ना, सबसे इंपॉर्टेंट तो अशोका है, लेकिन मैनी रूलर्स पैटर्नाइज आपके महायान। उसके बाद अगर हम बात करें जैनिज्म एंड बुद्धिज्म की, तो इसमें कुछ सिमिलैरिटीज भी हैं, जैसे कि सोर्स जो है दोनों रिलीजन का वैदिक religion and both indebted to the आपके उपनिषद से। जो गौतम गुप्त एंड जो थे दोनों ही आपके रॉयल फैमिलीज से हुआ करते थे। एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड तो दोनों ने ही नकार दिया एक तरीके से अगर देखा जाए तो, and both denied the authorities of के वेदास एंड जो है कि भाई सेक्रीफाइस की भी जरूरत नहीं है। ये सारी चीज़ें इनमें बहुत कॉमन थी, आप पढ़ लेना एक बार, there is not so important right. Dissimilarity हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, डिसिमिलैरिटी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। एंड अगर हम बात करें तो डिफरेंसेस रिगार्डिंग आपके कॉन्सेप्ट ऑफ मोक्ष, तो मोक्ष को लेके बुद्धिज्म जो थे वो कहते थे कि man attains moksha when he ends all the desires and can attain it while living in the world. लेकिन अकॉर्डिंग टू द जैनिज्म मोक्ष क्या है, is a freedom from miseries and can be attained only after death. Very very interesting and very very crucial है, जितने स्टार लगाने लगा लो, सारे पॉइंट्स ही जबरदस्त है, ठीक है। सिमिलैरिटीज कोई नहीं पूछता, डिफरेंसेस पूछते हैं, ठीक है, बिकॉज द यूपीएससी और जितने भी अदर होते हैं क्वेश्चन ही वहां से बनाते हैं जहां से आपको आ, लगता है कि भाई ये there is there is an exception, there is a chances and there is a potentiality कि क्वेश्चन अच्छा बनेगा यहाँ से। दूसरा कि means of attainment of the Buddha moksha, कि जब हम बात करते हैं कि जब बुद्धिस्ट के जो संघास थे वो कहते थे कि प्रॉपर होना चाहिए for the attainment of the moksha, and they hate self mortification and severe penances.
जो कि जैनिज्म बहुत अच्छे से बिलीव करते थे उनमें, फास्ट मैन, सीवियर पेनेंसेस में, है ना, ये सब चीज़ें। अहिंसा की अगर अपन बात करें तो बहुत ही एम्फेसिस, दोनों ही एम्फेसिस करते थे उस पर तो, but, uh, Jainism is more strict in its connection यहाँ पर इसकी, तो उनकी अहिंसा की तो बहुत ही एक्सट्रीम पे वो चले जाते थे। सोल की बात करें तो बुद्धिस्ट ने कहा है कि do not believe in the existence of the soul, जबकि जैनिज्म कहते थे कि हर चीज में सोल है यार, हर चीज में। रिगार्डिंग दी कंडक्ट की अगर हम बात करें तो बुद्धिज्म एम्फेसिस करते थे एट नोबल पाथ्स पर, जबकि जैनिज्म करते थे त्रिरत्नास पर, मैं बता चुका हूँ ये। लैंग्वेज की बात करें तो जैन जो हुआ करते थे वो संस्कृत में, में संस्कृत एंड प्राकृत में लिखते थे, जबकि बुद्धिस्ट किसमें लिखते थे, पाली में, बता दिया था मैंने। कनेक्शन अगर हम बात करें हिंदुइज्म के साथ तो Jain religion is near to the Hinduism, ठीक है, वेयर बुद्धिज्म जो थे वो policy of keeping away from the Hinduism, यानी कि जितना दूर हिंदुइज्म से रहो उतना बेहतर है। तभी तो बुद्ध में जाकर के, तभी तो बुद्ध में ही जो जितने भी शूद्रास थे, जितने भी लोअर कास्ट थे, जाकर के वो बुद्ध उन्होंने अपना लिया था बुद्धिज्म। सबसे मेजर कौन हुए? सबसे मेजर हुए हमारे doctor Bhimrao Ambedkar, Baba Saheb Ambedkar. Caste system की बात करें तो Jainas oppose the opposed it but Buddhism opposed and attacked vehemently, है ना, ये तो हमने देखा। रॉयल सपोर्ट एंड पैट्रोनेज तो बुद्धिज्म को ज़्यादा मिला, एंड, uh, जैसे कि कनिष्क, अशोका, और, uh, जैनिज्म को इतना कुछ नहीं मिला स्ट्रॉन्ग रॉयल सपोर्ट। उसके अलावा प्रोपेगेशन की बात करें तो बुद्धिज्म तो दूसरी कंट्रीज तक भी जा पाया, लेकिन ये नहीं जा पाया। नेक्स्ट बात करेंगे the rise of Magadha and Alexander का इन्वेजन, ठीक है, ओके।